हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है AD Jharkhand classes में। और आज का जो क्लास है संपूर्ण नागपुरी कवियों का मैराथन क्लास का टेस्ट सीरीज है, ठीक है। यहाँ जो है अभी आठों कवियों न्यू नागपुरी सिलेबस के अनुसार आठों कवियों का MCQ एक ही वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो उससे पहले हम लोग डिस्कस कर लें कि क्या हम लोग को पढ़ना है और कैसे पढ़ना है, और टेस्ट यानी कि पूरे नागपुरी का फुल कोर्स का 20 से 25 टेस्ट लगाने के लिए कौन सा ऐप डाउनलोड करना है, सारी चीज़ अभी हम लोग जानेंगे। और कितना कोर्स अभी मिल रहा है और टेस्ट सीरीज कितने में मिलेंगे, सारी चीज़ जानेंगे। तो दोस्तों यहाँ जो है संपूर्ण नागपुरी का फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास करा दिया गया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप नागपुरी का फुल टेस्ट लगाना चाहते हैं तो डाउनलोड करें AD classes, ठीक है, AD classes आप डाउनलोड करिए। यहाँ झारखंड का संपूर्ण notes, bullet train revision Jharkhand GK आपको मिलेगा, यानी कि चुटकियों में झारखंड जीके को रिवीजन करें ऐसा क्लास मिलेगा। अभी जो है संपूर्ण क्लास करा दिया गया है। तो अभी जो पीडीएफ का प्राइस है नागपुरी का ओनली 399 रखा हुआ है। कितना? 399 रखा हुआ है। बहुत ही सस्ते में ये है, क्योंकि यहाँ जो आपको 399 में मिलेंगे ये सब्जेक्ट वाइज वाइज आपका जो है MCQ क्वेश्चंस भी मिलेंगे। बहुत ही क्वेश्चंस एकदम जो है पीडीएफ सस्ते में है, ठीक है। अभी जो है ये ऑफर प्राइस है। और अगर आप 380 पेज का हैंड रिटन नोट्स है, झारखंड का नोट्स खरीदना चाहते हैं तो वह भी 199, ये भी ऑफर चल रहा है, ठीक है। तो अभी AD classes पे अभी सर्च करेंगे, AD classes डाउनलोड करेंगे तो ये सारे चीज़ मिलेंगे, या फिर इस नंबर पे पे करके भी आप व्हाट्सएप पर, व्हाट्सएप पर पीडीएफ मंगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे संपूर्ण नागपुरी कवियों का मैराथन क्लास टेस्ट सीरीज, यानी कि MCQ, यानी आठों कवियों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे टेस्ट सीरीज, है ना। और टेस्ट सीरीज कितना में क्या खरीदना है ये आपको पता चलेगा ऐप डाउनलोड करने के बाद, ठीक है। 20 से 25 सेट रहेंगे फुल 100-100 प्रश्न का, ठीक है। सारे वहाँ जो है आपका ऑप्शन बताया जाएगा क्या करना है, कैसे करना है। तो जल्द से जल्द AD classes app डाउनलोड करें, और उससे पहले ऐप डाउनलोड करने से पहले ऐप डाउनलोड कर लें, उसके बाद ये क्लास को स्टार्ट करेंगे, है ना। तो संपूर्ण नागपुरी कवियों के बारे में आपको संपूर्ण कोर्स प्लस बुक, ठीक है। देखिए अभी पीडीएफ अगर लेते हैं तो संपूर्ण बुक का पीडीएफ मिलेगा, संपूर्ण शॉर्ट नोट्स मिलेगा, ठीक है, शॉर्ट नोट्स विथ MCQ, ठीक है, सब्जेक्टिव MCQ भी आपको मिलेगा शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ जो है एकदम बेहतरीन तैयारी कराया गया है, ठीक है। ओनली 399 है। और झारखंड का डिटेल्स हैंड रिटन नोट्स, बहुत सारे बुकों का सार संग्रह है, 380 पेज का है, प्लस इसके साथ एक बुक भी मिलेगा, वो बुक पढ़ लीजिएगा, आपको कहीं कुछ पढ़ने का ज़रूरत नहीं है, बस ये नोट्स और बुक पढ़ लीजिए। आपका 40 में करंट अफेयर छोड़ाकर यानी कि जितना भी आए 30 से 35 प्रश्न आपका कवर होगा झारखंड में, ठीक है। तो दोस्तों चलिए अभी हम लोग पढ़ेंगे मैराथन क्लास, ऐप जरूर डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। चलिए मैराथन क्लास की ओर चलते हैं, है ना। तो चलिए अभी हम लोग क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
प्रफुल्ल कुमार राय के बारे में, बिल्कुल नए सिलेबस के आधार पर, है ना। फर्स्ट जो प्रश्न है, नागपुरी साहित्यकार जो ना, नागपुरी साहित्यकार भारतेंदु, नागपुरी साहित्यकार कर भारतेंदु के के कहल जाइला। तो नागपुरी साहित्यकार भारतेंदु जो है किसे कहा जाता है? तो प्रफुल्ल कुमार राय को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा। ठीक है, दूसरा नंबर प्रश्न है, प्रफुल्ल कुमार राय कर जन्म कब हुआ? प्रफुल्ल कुमार राय कर जन्म कब होलक? तो देखिए इनका जन्म जो है कहीं कहीं बताता है 8 फरवरी 1926 और कहीं कहीं बताता है 8 फरवरी 1932, लेकिन जो है ये 8 फरवरी 1926 सही है। <clears throat> तीसरा चलते हैं, प्रफुल्ल कुमार राय। तीसरा प्रश्न जो है, प्रफुल्ल कुमार राय कर जन्म कौन जिला में होलक? तो जो प्रफुल्ल कुमार राय कर जो जन्म हुआ है कौन जिला में हुआ? हम आपको सारे ऑप्शन नहीं बताएंगे क्योंकि इसमें स्टूडेंट्स का बहुत सारा टाइम बर्बाद होता है। आपको जब पीडीएफ खरीदेंगे तो पीडीएफ में आपको मिल जाएंगे, वैसे आप फिर अपना सेट लगा सकते हैं, है ना। तो देखिए ये जो प्रफुल्ल कुमार राय का जो जन्म हुआ था गुमला जिले पहाड़ बंगरू में हुआ था। कहाँ? गुमला जिला पहाड़ बंगरू। नेक्स्ट चलिए, और जिला बंटवारा पहले रांची में हुआ था। जब जिला का बंटवारा नहीं हुआ था, जी गुमला जिला नहीं बना था, तो वो रांची जिला में पड़ता था, ठीक ना। चलिए 4 नंबर प्रश्न क्या कहता है, प्रफुल्ल कुमार राय कर निधन कितने वर्ष की आयु में हुआ था? प्रफुल्ल कुमार राय का निधन कितने वर्ष की आयु में हुआ था? तो देखिए आप आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर 64, ठीक है, यानी कि 64 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया था, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, और ये प्रश्न आपको कैसा लगा, और भी ऐसे प्रश्न अगर चाहिए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करेंगे, और आप सपोर्ट करेंगे तो हम भी आप लोग के साथ पूरा अंत तक सपोर्ट करेंगे। और यहाँ जो है ad Jharkhand classes के द्वारा आपका फुल क्लास कराया जा रहा है, और पीडीएफ का दाम जो प्राइस रखा गया है ओनली 299 अभी ऑफर प्राइस है। तो आप जितना जल्द से जल्द हो सके जिनको खरीदना है वो खरीद सकते हैं, ठीक है। और नहीं तो आप यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास करके अपना नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। प्रफुल्ल कुमार राय का निधन कब होलक? तो देखिए ये जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 7 फरवरी 1991 में, 7 फरवरी 1991 में। नेक्स्ट, प्रफुल्ल कुमार राय कर पिता कर का नाम रहे? तो देख लीजिए पांडे राम किशोर राय, ऑप्शन नंबर बी। यानी कि जो प्रफुल्ल कुमार राय कर पिता का जो नाम था पांडे राम किशोर राय। पांडे राम किशोर राय जो किनके पिता का नाम है? प्रफुल्ल कुमार राय का। प्रफुल्ल कुमार राय को प्यार से माता पिता क्या कहते थे, है ना, या फिर प्यार से और लोग क्या कहते थे? दा कहते थे, ठीक है, प्रफुल्ल दा। और एक चैप्टर भी था हम लोग बनकेवरा भाग वन में पढ़े थे, जो पहले वाला सीजीएल का पुराना था, उसमें भी ये दा ही था, प्रफुल्ल दा एक नजर, है ना, इस प्रकार से पढ़ना था ना।
चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। सातवां नंबर प्रश्न क्या कहता है, प्रफुल्ल कुमार राय कर माए यानी कि माता, ठीक है, माता कर का नाम रहे, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सुचित्रा बाला देवी। क्या हो जाएगा? सुचित्रा बाला देवी के कर कौन नागपुरी कवि कर माई कर नाम हके, इस प्रकार से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो प्रफुल्ल कुमार राय कर माता कर नाम हके, है ना। नेक्स्ट चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। प्रफुल्ल कुमार राय कर जो पत्नी कर का नाम रहे, है ना, प्रफुल्ल कुमार राय कर पत्नी कर का नाम रहे, तो देखिए यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हांसी रानी राय। ठीक है, हम एक जो प्रश्न पूछेंगे आपको यहाँ कमेंट सेक्शन में कमेंट भी करना है। जैसे कि प्रश्न पूछे आपका, वहाँ 5 सेकेंड का आपके पास टाइम रहेगा, उसमें आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। ठीक है, प्रफुल्ल कुमार राय, 9 नंबर प्रश्न है, प्रफुल्ल कुमार राय कर शादी जो है कौन बछर में होलक न, प्रफुल्ल कुमार राय कर शादी कौन साल हुआ? जल्दी आप कमेंट सेक्शन में करने। 1 2 3 4, आपका टाइम अप हो गया। चलिए, तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। 1947 में जो है प्रफुल्ल कुमार राय कर शादी हुआ। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट जो प्रश्न है, सेंट्रल कोल फील्ड में एक सरकारी कर्मचारी के रूप में कैरियर की शुरुआत निम्न में से कौन नागपुरी कर लें? तो देखिए निम्न में से कौन नागपुरी कवि कर लें? Option number A, B, C, D. तो देखिए ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा डी, क्योंकि ऑप्शन ही बोलेंगे ना, 1 2 3 से अच्छा है कि हम ऑप्शन बोल दें, आपके पास उतना समय भी मिल जाएगा, कमेंट भी कर लीजिएगा। ठीक है, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूं कि स्टूडेंट का ज़्यादा समय बर्बाद हो और वो कम समय में अधिक से अधिक कंटेंट्स को प्राप्त कर सके और नॉलेज को वो गेन कर सके। और दोस्तों, निराश ना होंगे ना उदास होंगे, निराश ना होंगे ना उदास होंगे, अरे कुछ करना है तो कुछ करते करते करेंगे, समझे? यानी कि एकदम हारना नहीं है, ना थकना है, ना बोर होना है, पढ़ना है, एक सीट भाई लेना है तो लेना है, एक सीट लेना है तो लेना है, यही संकल्प के साथ पढ़े तभी आपका हो सकता है कुछ, है ना। ये भी आप पहले से ही जानते हैं, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। तो मन क्या है ना, मन इंद्रियों का खेल है, जिधर इंद्रियां जाती है उधर मन भी जाता है। तो भाई मन को रोके और एक जगह स्थिर करें, कंसंट्रेशन करें और अपना स्टडी की ओर फोकस ले जाएं। नेक्स्ट जो प्रश्न है, सोइंजर, बरखा और बरखा खंड केकर कहानी संग्रह के, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा प्रफुल्ल कुमार राय। यानी कि जो प्रफुल्ल कुमार राय हैं ये सोइंझर, बरखा और बरखा खंड कहानी संग्रह लिखे हैं। और इस प्रकार से प्रश्न ऐसा भी पूछा जा सकता है, है ना, जो कि हम अभी इसमें देखिए, जैसे कि सोइंझर किस प्रकार का संग्रह है के, इस प्रकार से पूछ, पूछ देता है प्रश्न। बरखाखंड है ना कौन विधा में लिखल है, तो एक कहानी संग्रह है। बरखाखंड कहा के, तो यह एक जो है कहानी संग्रह है। बरखा कहा के, तो कहानी संग्रह है। ठीक है, नेक्स्ट चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। 12 नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई, देख लेते हैं। निम्न देवल में से प्रफुल्ल कुमार राय कर कौन रचना है? निम्न देवल में से प्रफुल्ल कुमार राय कर कौन रचना है? तो देखिए नागपुरी कवि, अवसर नहीं मिली बूझू, सी किलकिला और डी सभी। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट 13 नंबर प्रश्न चलते हैं। नागपुरी परिषद का गठन कब होल हलक? तो देखिए क्या इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, डी 1960, डी 1960। ठीक है, यानी कि नागपुरी परिषद का जो गठन किए थे प्रफुल्ल कुमार राय जी, वो कब किए थे? 1960 ईस्वी में। इनके ये सहायता किए थे नागपुरी गठन में करने में, नागपुरी परिषद का गठन करने में सहायता किए थे। गांव कर स्कूल में, ठीक है ना, गांव कर स्कूल में प्रफुल्ल कुमार राय कौन क्लास तक पढ़ाई भरनों में किए थे? पहला, दूसरा, तीसरा, सभी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि पहला, दूसरा और तीसरा सभी क्लास का जो पढ़ाई किए थे ये कहाँ किए थे? भरनों में ही किए थे। प्रफुल्ल कुमार राय रांची कर वर्नाकुलर मिडिल स्कूल में कब से पढ़ने लगे थे? देखिए यहाँ देखिए, रांची कर वर्नाकुलर मिडिल स्कूल में प्रफुल्ल कुमार राय कब से पढ़ने लगे थे? तो देखिए आपका हो जाएगा सही आंसर सितंबर 1934 से, है ना। 1934 से जो है ये प्रफुल्ल कुमार राय रांची कर वर्नाकुलर मिडिल स्कूल में पढ़ने लगे थे, है ना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। 16 नंबर प्रश्न है, प्रफुल्ल कुमार राय सातवां में फेल कौन ईस्वी में हुए थे? सातवां में फेल कौन ईस्वी में हुए? तो ये जो है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 1939, यानी कि सातवां में फेल हुए। तो वो सातवां में फेल कौन से सब्जेक्ट के कारण हुए थे? तो देख लीजिए यहाँ जो है कौन सा, इंग्लिश नहीं जाने के कारण, ठीक है, इंग्लिश नहीं जाने के कारण वो सातवां में फेल हुए थे। और अगले साल जो है इंग्लिश, इंग्लिश नहीं जानने के कारण वो सातवां में फेल हुए थे। ये <clears throat> नोट कर लीजिएगा क्योंकि ये इसका शायद नहीं लिखा गया है, है ना, नहीं तो आगे लिखा हुआ होगा तो आगे भी लिख लीजिएगा, नहीं तो अभी इसको नोट कर लीजिए अपने नोट कॉपी में, है ना। और ये 1940 में पास किए थे, सातवां, सातवां कब पास किए थे? 1940 में। नेक्स्ट, प्रफुल्ल कुमार राय कर पिताजी का देहांत कब हुआ था? तो ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 1940 में, यानी कि राम किशोर जी, ठीक है, देखिए ये जो रामकिशोर जी हैं, रामकिशोर राय, इनका जो देहांत हुआ कब हुआ था? 1940 में हुआ था, है ना। रामकिशोर राय जी का जो निधन हुआ था कब हुआ था? 1940 में, यानी कि प्रफुल्ल कुमार राय कर पिता कर कब देहांत हुआ था? 1940 में। प्रफुल्ल कुमार राय मैट्रिक पास, मैट्रिक पास कब किए थे? तो इसमें मैं बता दूं कि ये प्रफुल्ल कुमार राय, ये नहीं होगा, ठीक है ना, ये गलत हो गया टाइपिंग यहाँ। तो ये जो प्रफुल्ल कुमार राय हैं मैट्रिक पास कब कर लें? तो 1943 में मैट्रिक पास किए थे। प्रफुल्ल कुमार राय इनकम्बर स्टेट कर ऑफिस में किरानी का काम कौन जिला से में शुरू किए थे? सबसे पहले कौन जिला में शुरू किए थे इन कंबर स्टेट का? तो गुमला जिला में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न क्या कहता है? प्रफुल्ल कुमार राय किरानी कर काम कौन ईस्वी में छोड़े थे? प्रफुल्ल कुमार राय किरानी कर काम कौन ईस्वी में छोड़े थे? तो ये जो है 1945 में, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा। यानी कि ये जो प्रफुल्ल दा हैं वो किरानी कर काम जो है इनकम्बर स्टेट से वो कब छोड़े थे? 1945 में। प्रफुल्ल कुमार राय कलेक्ट्री प्रोबेशनर में काम करना कब से शुरू किए थे, है ना, ये आप नोट कर लेंगे सारे। जो आप नहीं पता है या आप स्टार्टिंग में देख रहे हैं तो फिर आप सारे चीज़ को अपने नोट्स कॉपी में नोट कर लेंगे। आप एक नोट कॉपी ज़रूर बनाएंगे, है ना, टोटल डिपेंड ना रहेंगे पीडीएफ पर, कुछ अपने से भी करना है, है ना, कुछ अपने से भी करना है और जो वीडियो में बताते हैं उसे भी नोट्स करना है अपने कॉपी में, है ना। तो यहाँ देखिए जो कलेक्ट्री प्रोबेशनर का जो काम कब से शुरू किए थे प्रफुल्ल दा, तो ये ऑप्शन नंबर बी 1945 से, है ना, कब से? 1945 से ही। नेक्स्ट आपका जो प्रश्न है, प्रफुल्ल कुमार राय आईकम कौन जिला से किए थे? प्रफुल्ल कुमार राय आईकम यानी कि वाणिज्य में जो आईकम, ये बीकॉम भी वाणिज्य में ही किए थे, यानी कि बीकॉम किए थे। तो ये जो कब किए थे और कौन से जिला में किए थे, तो देख लीजिए ये आईकम किए थे रांची जिला में। और कब किए थे आईकम, तो 1950 में इनका आईकम फाइनल हुआ था और बीकॉम जो फाइनल हुआ था 1956 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। बीकॉम जो आपका क्लियर हुआ था कब हुआ था? 1956 में, और आईकम 1950 में। और आईकम बीकॉम कहाँ से हुआ था? रांची से। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं। प्रफुल्ल कुमार राय कर इंटरमीडिएट ऑफ कॉमर्स कर पढ़ाई कब पूरा हुआ, है ना, कब पूरा हुआ या होलक, ठीक है। प्रफुल्ल कुमार राय कर इंटरमीडिएट यानी कि आईकम के बारे में ही पूछा जा रहा है, तो अभी मैंने तुरंत बताया है कब ये इनका कंप्लीट हुआ था, तो ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ये 1950। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा 1950। नेक्स्ट चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। 24 नंबर प्रश्न क्या कहता है, प्रफुल्ल कुमार राय बीकॉम की पढ़ाई कब पूरा किए? बीकॉम की पढ़ाई कब पूरा किए और कहाँ से? रांची से ही किए थे। और कहाँ से? ये 1956 में इनका कंप्लीट हुआ था, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका बी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, 25 नंबर प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। प्रफुल्ल कुमार राय सीसीएल में बड़का ऑफिसर कौन बछर बने थे? मतलब कि जो सबसे बड़ा ऑफिसर सीसीएल में ये जो प्रफुल्ल कुमार राय हैं कब बने थे? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर 1959, यानी कि 1959 में सीसीएल का बड़का ऑफिसर बनल प्रफुल्ल कुमार राय। प्रफुल्ल दा जो है रामकिशोर राय कर बेटा प्रफुल्ल कुमार राय जो है सीसीएल कर बड़ ऑफिसर बन गए 1959 में, यानी कि 1959 में। प्रफुल्ल कुमार राय आठवीं क्लास में, जो प्रफुल्ल कुमार राय को आठवीं क्लास में कौन सी रचना को लिखे थे? तो देख लीजिए ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा जीवन समस्या। और एक चकता रौद जो है इनका सबसे फेवरेट बुक है, है ना, मतलब कि सबसे अच्छा लगता था इनको पढ़ने में। नेक्स्ट, प्रफुल्ल कुमार राय कर द्वारा रचित रचना जीवन समस्या में किस चीज का वर्णन किया गया था? प्रफुल्ल कुमार राय द्वारा रचित रचना जीवन समस्या में किस चीज का वर्णन किया गया था? तो देख लेते हैं किस चीज का। माई कर कल्पना, छुआ कर विभोग, सी ऑप्शन नंबर दोनों। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दोनों। 28 नंबर प्रश्न है, प्रफुल्ल कुमार राय कब से नागपुरी लिखना शुरू किए थे? तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1943 से 48 तक, ये उसी टाइम से स्टार्ट किए थे। प्रफुल्ल कुमार राय को सबसे अच्छी कौन सी कहानी अच्छी लगती थी? तो कौन सा कहानी? एक चकता रौद, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट चलते हैं, एक चकता रौद में किसका वर्णन किया गया है? तो एक चकता रौद में एक मनोवैज्ञानिक किस्म कर कहानी है और एक पुराना उमरगर आदमी दोसर से बियाह करेला, यानी कि दोनों के बारे में इसमें लिखा गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। प्रफुल्ल कुमार राय को साहित्य के तरफ कैसे मन लगा? ठीक है, 31 नंबर जो प्रश्न कहता है प्रफुल्ल कुमार राय को साहित्य के तरफ कैसे मन लगा? तो सरस्वती चांद हंस कर पत्रिका पढ़ने से, शरद चंद प्रेमचंद्र कर उपन्यास पढ़ने, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सी। ठीक है, 32 नंबर प्रश्न है, प्रफुल्ल कुमार राय सीसीएल में नौकरी कब से कब तक कर लें? तो देखिए ये उन्नीस सौ उनसठ से जब बड़का ऑफिसर बने थे सीसीएल के, उस टाइम से 1985 तक, है ना। नेक्स्ट, प्रफुल्ल कुमार राय कर एनसीडी सीसीएल में कौन पद पर काम कर ले? तो उप कार्मिक प्रबंध पर प्रशासन पर ये काम किए थे, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, 34 नंबर जो प्रश्न है, प्रफुल्ल कुमार राय कर स्नातक कर शिक्षा कहाँ में होलक? तो ऑप्शन नंबर ए वाणिज्य में होलक। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है, कहानी और गीत संग्रह सोइंझर कब छपलक? कहानी और गीत संग्रह जो सोइंझर है कब छपलक? तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर ऑप्शन नंबर सी 1970। ठीक है, सी 1970 सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, 36 नंबर प्रश्न जो है, प्रफुल्ल कुमार राय द्वारा रचित सोइंझर कहाँ से छपा था? तो ये बंगला प्रेस रांची से छपा था। तो जैसा मैं बता दूं कि जो इनके, इनका जन्म हुआ है, इनके जन्म को लेकर बहुत सारे, बहुत बुक में अलग-अलग दिया हुआ है, तो आप परेशान ना होंगे, आप इसे कंठस्थ याद कर लेंगे 1926 को, है ना। 1926 जो लिखा हुआ है इसे आप कंठस्थ याद कर लेंगे, that's the best, है ना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। रांची विश्वविद्यालय से प्रफुल्ल कुमार राय द्वारा रचित रचना रिंगचिंगिया कब छपा था? तो ऑप्शन नंबर सी 1983 ईस्वी में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से ऐसा कौन उपन्यास है जो प्रफुल्ल कुमार राय द्वारा अभी तक छपा नहीं है? तो शंकर गोटेक जिनकी बस एक ही उपन्यास है जो अभी तक छपल नहीं है। प्रफुल्ल कुमार राय को इतिहास वाचस्पति का मानद उपाधि कहाँ से प्राप्त हुआ? प्रफुल्ल कुमार राय को साहित्य वाचस्पति, याद रखेंगे साहित्य वाचस्पति ये सम्मान है, मानद उपाधि, ठीक है, उपाधि कहाँ से प्राप्त हुआ? तो चलिए ये भी हम लोग जान लेते हैं। तो आपका विक्रमशिला हिंदी विद्यापीठ भागलपुर से इनको मिला है। 40 नंबर प्रश्न क्या कहता है, नागपुरी कवि प्रफुल्ल कुमार राय को विक्रमशिला विद्यापीठ यानी कि विक्रमशिला हिंदी विद्यापीठ भागलपुर से क्या चीज कर उपाधि मिला है? तो साहित्य वाचस्पति कर उपाधि मिलल है। 41 नंबर प्रश्न जो है, निम्न देवल में से ना, निम्न देवल में से कौन नागपुरी कवि फागन कर विशेषता बताए हैं? तो ऑप्शन नंबर ए ये प्रफुल्ल कुमार राय। 42 नंबर प्रश्न जो है, प्रफुल्ल कुमार राय को प्यार से क्या कहा जाता था? तो दा कहा जाता था, प्रफुल्ल दा। और मैं लास्ट में और भी आपको प्रश्न बता दूं कि जैसे ये प्रफुल्ल कुमार राय जो थे, इनका पूरा फुल डिटेल्स क्लास करा दिया गया है भाई, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, शुरू में ही मैंने बता दिया है। ठीक है, ये आपका MCQ का क्लास हो रहा है। ये लेखक और गायक दोनों थे, ये नोट लिख लेंगे, लेखक और गायक दोनों थे। सातवां में ये कब फेल हुए? तो ये 1938 में सातवां फेल हुए। ठीक है, यानी ये सातवां फेल हुए 1938 में और 1939 में ये सातवां पास हुए थे, यानी कि 1938 में फेल हुए और ये सातवां पास हुए। और फेल क्यों हुए थे? तो इंग्लिश नहीं जानने के कारण, इंग्लिश सब्जेक्ट के कारण ये फेल हुए थे। तो दोस्तों ये जो आपका है ये जो प्रफुल्ल कुमार राय का जो MCQ है, MCQ practice test, ये कैसा लगा और भी आना चाहिए या नहीं, ये आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना है। जितना ज़्यादा कमेंट होगा और जितना ज़्यादा आप दोस्तों के साथ शेयर करेंगे उतना ही आपका जल्दी जल्दी क्लास आएगा और मेरा उत्साह बढ़ेगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आपका जो है प्रफुल्ल कुमार राय का जो MCQ full practice set आपका जो है यही समाप्त होता है। और मैं बताना चाहता हूं कि ये नागपुरी का न्यू सिलेबस के अनुसार क्लास कराया जा रहा है और पीडीएफ के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं 8863884281 पर AD Jharkhand classes सर्च करके पूरा फुल वीडियो देख सकते हैं फ्री ऑन यूट्यूब। तो दोस्तों अच्छा लगा तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद वाचिंग फॉर this video. जय हिंद। द्वारा फुल प्रैक्टिस सेट हो रहा है यहाँ। तो चलिए हम लोग अभी क्लास की ओर चलते हैं। तो दोस्तों चलिए हम लोग क्लास की ओर चलते हैं। फर्स्ट आपका जो है क्वेश्चन है, मृत्युंजय नाथ शर्मा का जन्म कब हुआ था, है ना। तो जन्म कब, कब हुआ था? ऑप्शन नंबर ए 31 जुलाई 1922 में, 4 जुलाई 1975, ऑप्शन नंबर सी 4 जून 1970 और जो ऑप्शन नंबर डी है 8 जून 1922। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 31 जुलाई 1922 ईस्वी में। देखिए मृत्युंजय नाथ शर्मा का जन्म कहाँ हुआ था? तो देखिए बिजुलिया रातू, बिजुलिया, ठीक है, बिजुलिया रातू में इनका जो जन्म हुआ था, ठीक है। मृत्युंजय नाथ शर्मा को मतलब क्या थे? तो यह एक थे क्या चीज, लेखक थे, गायक थे, कोई नहीं, या फिर व्याकरण वेदाचार्य। तो ऑप्शन नंबर इसका जो हो जाएगा सही आंसर ए, यह जो है मृत्युंजय नाथ शर्मा एक व्याकरण वेदाचार्य थे, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपके लिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, फोर्थ नंबर, मृत्युंजय नाथ शर्मा को किस में स्वर्ण पदक मिला? ऑप्शन नंबर ए आचार्यत्व में, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर बी कवि रत्न की उपाधि, ऑप्शन नंबर सी दोनों, या फिर डी कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आचार्यत्व में जो है इनको आचार्य बोला गया है, ठीक है, और इन्हीं में इनको स्वर्ण पदक मिला है, ठीक है। पांचवा प्रश्न देख लेते हैं, निम्न देवोल में से कौन रचना मृत्युंजय नाथ शर्मा का है? Option number A Sadguru Charitram, B Sadguru Divyaswaraj, C विश्व साहित्य का ऋषि सागर और डी सभी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, आप लोग के लिए टाइम दिया गया है ये, और कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सभी जो है ये इन्हीं का रचना किया गया है, ठीक है। चलिए 6 नंबर प्रश्न जो है क्या कहता है, विश्व भारतीय और सीतायन निम्न में से कौन नागपुरी कवि कर महाकाव्य है कई? तो ये मृत्युंजय नाथ शर्मा कर जो है किताब है।
सातवां नंबर प्रश्न है, सीतायन महाकाव्य कर कौन कौन सी भाषा में अनुवाद करल गेल है? हिंदी, संस्कृत, बांग्ला या फिर ऑप्शन नंबर डी सभी। तो इसका जो सभी हो जाएगा सही आंसर सभी हो जाएगा। ठीक है, यानी कि ये जो सीतायन महाकाव्य है इसका अनुवाद हिंदी, संस्कृत, बांग्ला सभी में कर दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। 8 नंबर प्रश्न, श्रीमद् भागवत गीता कर हिंदी नागपुरी काव्य अनुवाद कौन सी रचना में हुआ है? तो ये गीतायन का जो है आपका श्रीमद् भागवत गीता हिंदी और नागपुरी काव्य अनुवाद इसी का हुआ है। और श्रीमद् भागवत गीता को ही नागपुरी में क्या बोलते हैं हम लोग? गीतायन बोले हैं। ठीक है, और गीतायन का नाम दिया है, अनुवाद है, नागपुरी अनुवाद है श्रीमद् भागवत गीता का। ठीक है, 9 नंबर प्रश्न है, मृत्युंजय नाथ शर्मा द्वारा रामायणी सीतायन उत्तर खांड में, जो उत्तर कांड है में छपा हुआ है या नहीं? ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही आंसर, नहीं, कि यह उत्तरकांड में नहीं छपा हुआ है। ठीक है, चलिए हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। 10 नंबर प्रश्न है, मृत्युंजय नाथ शर्मा को का कर उपाधि मिलल हलक? ऑप्शन नंबर ए लील सागर, आचार्य का, कवि रत्न का, भारतेंदु का। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही आंसर, आचार्य का इन्हें जो है मृत्युंजय नाथ शर्मा को जो है उपाधि मिला था। तो मैं आप लोग को बता दूं कि जो, जो भी स्टूडेंट्स सीजीएल का प्रिपरेशन कर रहे हैं ना, तो उनको कोई और पेड कोर्सेज खरीदने का ज़रूरत नहीं है। बहुत महंगे महंगे पेड कोर्सेज होते हैं। यहाँ आपका फ्री क्लास हो रहा है, आप फ्री आप नोट्स बना सकते हैं। ठीक है, टोटल क्लास को दिया जा रहा है, है ना, नीचे से स्टार्ट किया हुआ है, खंड ग खत्म हो जाएगा तो खंड ख को खत्म होने में 2 से 3 दिन लगेंगे। ठीक है, एकदम आपको टेंशन नहीं है। लोकगीत में क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है आपको सारे चीज़ यहाँ बताया जाएगा। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। 11 नंबर प्रश्न जो कहा, क्या कहा है, आचार्य मृत्युंजय नाथ शर्मा द्वारा लिखल रचना वाल्मीकि ने कौन आश्रम कर वर्णन करल गेल हके? तो तपोवन कर। ठीक है, जो मृत्युंजय नाथ शर्मा कर द्वारा लिखल रचना वाल्मीकि लिखे हैं उसमें क्या चीज़ कर, कौन आश्रम कर वर्णन करल गेल के? तो तपोवन कर वर्णन करल गेल के। 12 नंबर प्रश्न है, मृत्युंजय नाथ शर्मा वाल्मीकि ऋषि कर आश्रम को क्या बोले हैं? ऑप्शन नंबर ए है वृंदावन, बी तपोवन, सी अयोध्या या फिर डी सभी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तपोवन हो जाएगा। ठीक है, बी। नेक्स्ट, निम्न में से कौन नागपुरी कवि तपोवन कर सुंदर बखान कर ले है? तो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा मृत्युंजय नाथ शर्मा। 14 नंबर जो प्रश्न है, तपोवन में किस प्रकार का हवा बहार, जो हवा बयार होता है ना, हवा बयार जो झारखंड में रहते हैं वो समझ जाते हैं, जान जाते हैं कि बयार किसको बोला जाता है, आंधी तूफान जैसे बोलते हैं हम लोग, हवा बयार भी बोलते हैं। ठीक है, तो सुगंधित और शीतल दोनों प्रकार की हवाएं तपोवन में चलती थी। नेक्स्ट, तपोवन कर बगीचा में कौन किस्म किस्म कर फूल कर सुगंध बरसल आहे? तो केवरा, केतकी कर, कुसुम, चंपा, चमेली और बेली, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सभी प्रकार के फूल थे जिसका जो सुगंध है महकता था, एकदम सुगंधित आता था। ठीक है, नेक्स्ट 16 नंबर जो प्रश्न है, तपोवन कर बगीचा में कौन फूल कर रंग देख के भौरा मंडराइला? तो ऑप्शन नंबर ए गेंदा, बी गुलाब, ऑप्शन नंबर सी दोनों। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा सी। भाई हम ऑप्शन क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि यहाँ वो, वो ऑप्शन सही है, है ना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है आपका, तपोवन कर सरोवर में कौन फूल खिलत रहे? तपोवन कर सरोवर में कौन फूल खिलत रहे? तो देखिए कमल कर फूल खिलत रहे। नेक्स्ट प्रश्न जो है 18 नंबर प्रश्न क्या कहता है, पानी पर सूरज कर किरण पड़ेला तो पानी किस तरह चमकता है? तो चांद नियर चमकेला। 19 नंबर प्रश्न, तपोवन के सरोवर में कौन कौन मन खेल करेना? तो देखिए ये जो है राजहंस, कलहंस, ऑप्शन नंबर सी पनडुब्बी, यानी कि सभी प्रकार के जो हैं सरोवर में यह खेलते थे। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही है। तपोवन में नृत्य गीत होता था, साधु संत मन भजन करते थे। ठीक है, वहाँ सभी लोग प्यार से रहते थे। ये सब सारे नोट्स हैं, आप लिख सकते हैं। वहाँ सभी जानवर एक साथ, ठीक है, सभी जानवर एक साथ खाते थे, जो डेंजरस है वो भी छोटा से छोटा, जैसे कि बिल्ली, चूहा, मतलब दोनों में दुश्मनी होता है जनरल में, लेकिन वहाँ जो है। 20 नंबर जो प्रश्न है क्या कहता है, नागपुरी कवि मृत्युंजय नाथ शर्मा का पहिल महाकाव्य कौन सा है? तो देखिए इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, रामायणी सीतायन, है ना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर, और आपका जो है यही आपका प्रश्न समाप्त होता है। देखिए 21 नंबर प्रश्न क्या कहता है, मृत्युंजय नाथ शर्मा कर महाकाव्य रामायण सीतायन में क्या चीज कर वर्णन करल गेल के? तो सीता माई कर वनवास बेरा जो दुख हुआ था उसके बारे में और कष्ट कर बखान करल गेल के, या फिर सी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोनों, यानी कि दोनों जो है इसमें रामायण और सीतायन में वर्णन किया गया है। निम्न में से कौन नागपुरी कवि सीता माई कर दुख कथा और वनवास बेरा कर जो दुख है उसका कथा का सुंदर शैली में बखान कर ले है? तो option number A Mrityunjay Nath Sharma, देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये जो आपका है MCQ का क्लास, जो सेकंड, अ, क्लास 22 है MCQ का, ये आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि आपको जो है यहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट क्ला-, क्लास कराया जा रहा है, इसीलिए आपको ad Jharkhand classes से जुड़ना चाहिए। और हमेशा मैं आपसे बताता हूँ कि ad Jharkhand classes के साथ क्यों जुड़े, क्योंकि यहाँ सबसे बेस्ट आपको कंटेंट्स मिलेंगे, MCQ मिलेगा, और आपको यहाँ जो है सबसे अच्छा है कि सारे मेरे विद्यार्थी लोग पढ़ सकेंगे, जो गरीब से गरीब हैं वो भी और जो अमीर से अमीर हैं वो भी, क्योंकि यहाँ शुरू से लेकर अंत तक जो क्लास कराया जा रहा है ना, फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास कराया जा रहा है। ठीक है, जो और पीडीएफ का बात है तो जो पीडीएफ खरीद सकते हैं, जिनके पास समय है वो पीडीएफ ना खरीदें, वो खुद से नोट्स बनाएं। हमेशा हम बोलते हैं, ठीक है ना, कि पीडीएफ ना, खरीदने खरीदते वही, मतलब कि ज़्यादा वही उन्हीं को खरीदना चाहिए जो जिनके पास टाइम ना हो, है ना। लेकिन इसमें बाध्यता नहीं है, पीडीएफ खरीदना चाहते हैं तो अवश्य खरीदें, पीडीएफ के लिए भी कांटेक्ट कर सकते हैं, देख लें जाकर, और पीडीएफ के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं, इस नंबर पे मैसेज कर सकते हैं।
आप अवश्य
तो चलिए अभी जो कि ये JSSC CGL और नगरपालिका औद्योगिक प्रशिक्षण अधिकारी तीनों में एक ही सिलेबस है नागपुरी का, ठीक है। तो चलिए हम लोग MCQ की ओर चलते हैं। जो MCQ है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर क्लास अच्छा लगे तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, है ना। तो ये कवि रत्न शारदा प्रसाद शर्मा।
तो आपका पहला प्रश्न है, नागपुरी कवि शारदा प्रसाद शर्मा का जन्म कब हुआ था? तो ऑप्शन नंबर इसका ए सही हो जाएगा, 5 नवंबर 1927 को। चलिए अगले प्रश्न की ओर।
तो चलिए हम लोग सेकंड क्वेश्चन की ओर। नागपुरी कवि शारदा प्रसाद शर्मा कर कौन जिला में जन्म होलक, ठीक है। यहाँ जो है कौन, है ना, जन्म, ठीक है, कौन जिला में जन्म होलक। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गुमला, ठीक है। कौन जगह, ठीक है, या फिर कौन, कौन जिला में, है ना, यहाँ कौन नहीं, कर्ज नहीं, कौन होगा, ठीक है। नेक्स्ट तीसरा नंबर जो प्रश्न है, शारदा प्रसाद शर्मा का जन्म कौन जगह हो ही रहे, ठीक है। वहाँ था कि कौन जिला में हुआ है, ठीक है। शारदा प्रसाद शर्मा का कौन जिला में जन्म हुआ है, तो ये गुमला जिला में जन्म हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट, और यहाँ देखिए कौन जगह, यानी कि वो तो जिला हम लोग को पता चल गया गुमला, लेकिन अब देखिए कि गुमला में कौन जगह हुआ है, तो देखिए इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर, डूमरडीह में हुआ है। देखिए शारदा प्रसाद का जो जन्म हुआ है कहाँ हुआ, डूमरडीह गुमला जिला में हुआ। कहाँ हुआ है, डूमरडीह गुमला जिला, ठीक है, आपको याद रहेंगे, मुझे उम्मीद है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, सिमडेगा जशपुर में नागपुरी व्याख्याता, ठीक है, सिमडेगा जशपुर में, सिमडेगा जशपुर में, पहले ये पेन का कलर चेंज कर लेते हैं ताकि आप लोग को सहायता हो देखने में। ये देखिए, सिमडेगा जशपुर में नागपुरी व्याख्याता के पद पर कवि रत्न शारदा प्रसाद शर्मा को कितने साल तक बिना वेतन का काम किए थे। मतलब ये प्रश्न जो है ये पूछना चाह रहा है कि कवि रत्न जो शारदा प्रसाद शर्मा है वो जशपुर यानी कि सिमडेगा जशपुर में नागपुरी व्याख्याता के पद पर बिना वेतन लिए हुए कितना साल काम किए थे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 2.5 साल तक ये काम किए थे फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, फ्री काम किए थे, फ्री नागपुरी व्याख्याता के पद पर। कौन से पद पर, ये सिमडेगा जशपुर में नागपुरी व्याख्याता के पद पर। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न क्या कहता है, चलिए देख लेते हैं। अगला प्रश्न है 5 नंबर प्रश्न, नागपुरी कवि शारदा, ठीक है, नागपुरी कवि शारदा प्रसाद शर्मा जेकर में 2.5 साल काम करलक, ठीक है, जेकर में 2.5 साल काम करलक उ कॉलेज कर नाम का रहे? तो देखिए ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, सिगनी दई महिला कॉलेज। तो जो शारदा प्रसाद शर्मा हैं, है ना, 2.5 साल काम किए थे, है ना, वो, वो, वो कॉलेज का नाम क्या था? तो वो जो कॉलेज का नाम है सिगनी दई महिला कॉलेज। नेक्स्ट जो आपका जो प्रश्न है, कवि रत्न शारदा प्रसाद शर्मा कर शिक्षा कहाँ तक होलक? तो मैं बताना चाहता हूँ कि इस प्रश्न का जो मतलब है कि ये कवि रत्न जो शारदा प्रसाद शर्मा है, ये जो है बी ए एल एल बी, यानी कि ये दोनों किए थे, ठीक है, बी ए और एल एल बी ये दोनों किए थे। और ये वकालत यानी एल एल बी यानी वकालत ही होता है। आगे आपको पता चलेगा कि इनके पुत्र क्या थे, है ना, और इनके पुत्र क्या इनके बारे में बोले थे, सारे चीज़ अभी हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो वीडियो को विदाउट स्किप किए हुए सारे वीडियो को पूरा फुल तक देखें, क्योंकि ये जो होला है ना आपका जो free of cost class AD Jharkhand classes एकदम टोटल क्लास करा रहा है। तो वीडियो को एकदम थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिएगा, सारा वीडियो को एकदम सीरियल वाइज अपलोड कराया जा रहा है और आप सीरियल वाइज आपको देखना चाहिए, ठीक है। कल आपका जो है लोक कथा का जो है कहानी का एक्सप्लेनेशन पूरा full video marathon class uploaded होंगे, ठीक है। तो AD Jharkhand classes के साथ जरूर जुड़े, क्योंकि ये आपको क्लास करा रहा है फ्री, ठीक है, ऑन यूट्यूब। गीत आइज के, ठीक है, गीत आइज के कुछ काइल के, ये एगो बुक है। निम्न में से कौन नागपुरी का रचना है? गीत आइज के कुछ काइल के, ये निम्न में से कौन नागपुरी कर रचना है? तो देख लेते हैं कौन नागपुरी कवि कर ये जो रचना है। तो ये जो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Sharda Prasad Sharma, यानी कि शारदा प्रसाद शर्मा का जो है गीत आइज के कुछ काइल के का है, गीत आइज के, आइज के कुछ काइल के, ये जो गीत रचना किए हैं जो कौन है? शारदा प्रसाद शर्मा। नेक्स्ट जो आपका प्रश्न है 8 नंबर प्रश्न, खंड काव्य विप्लवी महान निम्न में से केकर रचना है या फिर है? तो ये जो खंड काव्य विप्लवी महान, सबसे पहले तो इसमें आपका जो प्रश्न आएगा कि विप्लवी महान निम्न में से का है, मतलब क्या चीज़ है, खंड काव्य है, काव्य है, है ना, इस प्रकार से प्रश्न पूछ देता है। तो ये जो खंड काव्य जो है विप्लवी महान है, ठीक है, खंड काव्य है, और ये केकर रचना है? तो ये जो रचना है शारदा प्रसाद शर्मा का है, ठीक है, शारदा प्रसाद शर्मा का। और शारदा प्रसाद शर्मा का जो कवि रत्न हम बार बार बोल रहे हैं, कवि रत्न क्या है, तो इनको उपाधि मिला है, कब मिला है वो भी हम लोग आगे वीडियो में जानने वाले हैं। टोटल चीज़ इनके बारे में, टोटल डिटेल्स, एक भी प्रश्न आपका जो CGL 2023 में नागपुरी का सिलेबस है, न्यू सिलेबस के अनुसार एक भी प्रश्न नहीं छूटने वाला। सिर्फ आप AD Jharkhand classes के साथ जुड़ जाइए, ठीक है।
तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, विप्लवी महान क्या है, खंड काव्य केकर द्वारा लिखल गया है, तो शारदा प्रसाद शर्मा के द्वारा लिखा गया है। ठीक है, नेक्स्ट, कवि रत्न शारदा प्रसाद शर्मा द्वारा रचित खंड काव्य में केकर गुणगान कर वर्णन करल गेल है। यानी कि इसका कहने का मतलब है कि जो खंड काव्य विप्लवी महान है उसमें किसका गुणगान किया गया है। तो देखिए ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा। ये देखिए विश्वनाथ शाही के बारे में इसमें वर्णन और उनकर गुणगान करल गेल है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। 10 नंबर प्रश्न क्या कहता है, मेघगीत और पतई एक कोयनार के निम्न में से कौन नागपुरी कवि कर रचना है। तो ये जो है मेघगीत ने, ये एक ये गीत हुआ, एक पतई एक कोयनार के, ये किसके द्वारा रचा हुआ है, मतलब किसके द्वारा लिखा हुआ है, तो ये शारदा प्रसाद शर्मा के द्वारा लिखा हुआ है। ठीक है, तो आपका जो है आंसर हो जाएगा इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। और अगर आपको जैसे कि मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं इसी से, तो आप देखिए इसका जो डिटेल्स है टोटल पढ़ा दिया गया है, तो आप भी आंसर दे सकते हैं अगर जो भी याद कर लिए हैं। ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट्स हड़बड़ा रहे हैं कि सर मुझे एक ही बार चाहिए, एक ही बार चाहिए। अरे एक बार दे देने से क्या आप एक बार सारे पढ़ लेंगे? नहीं पढ़ पाएंगे। लेकिन जो भी आपको अभी दिया जा रहा है वो सारे एकदम कंठस्थ से याद कर लें। अभी सेट जो है यही आप बताइए इसका सही आंसर क्या होगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप सच्चे अगर देख रहे होंगे इस वीडियो को तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर एक सेकंड के लिए, आप 2 सेकंड के लिए वीडियो को पॉज कीजिएगा और बस ए बी सी करके आपको इसका कमेंट सेक्शन में आंसर दे देना है। ठीक है, ग्यारह ए ग्यारह बी ऐसे करके इसका कमेंट सेक्शन में कर देना है। तो कवि रत्न शारदा प्रसाद शर्मा का निम्न में से कौन कौन रचना है। ठीक है, तो क्या है ये जो है कुछ मीठा, ठीक है, सीठा और कुछ सीठा, ठीक है, सीठा है ना, सीठा कुछ मीठा है ना, भगवान जो ऑप्शन नंबर बी है भगवान एक पूरब के, और जो ऑप्शन नंबर सी है आपका दोनों। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है, जरूर से जरूर, जल्दी से जल्दी करें। ठीक है, नेक्स्ट 12 नंबर प्रश्न, नागपुरी कवि शारदा प्रसाद शर्मा कर प्रमुख गद्य कौन आहे। निम्न में से जो है शारदा प्रसाद शर्मा कर प्रमुख गद्य, ठीक है, गद्य मतलब जो होता है कहानी, यानी कि पद का क्या होता है, पद आपको हम एक ट्रिक बताए थे जब पहले पढ़ाए थे, तो पद का मतलब होता है कि मान लीजिए जो होता है कविता, कविता एक लड़की का नाम है और उनका पद यानी कि पैर समझ लीजिए। तो आप जो है एक ऐसे याद कर सकते हैं, गद्य और पद में आपको कभी कंफ्यूजन नहीं होगा कि जो पद है किनका है, कविता है, है ना, कविता का पद यानी कि पैर है, कविता का पैर यानी कि पद। तो आप याद रख लेंगे कि पद यानी कि कविता होता है और गद्य यानी कि कहानी होता है। तो देखिए इसका जो सही आंसर क्या हो जाएगा कि नागपुरी कवि शारदा प्रसाद शर्मा का प्रमुख गद्य कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिंजिया। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा बिंजिया।
नेक्स्ट प्रश्न, अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। 13 नंबर प्रश्न क्या कहता है, निम्न में से कौन रचना है जेकर में नागपुरी कवि शारदा प्रसाद शर्मा कर पूरा रचना छपला है? कहने का मतलब ये है कि निम्न में से ऐसा कौन सा रचना है जो नागपुरी कवि शारदा प्रसाद शर्मा कर पूरा रचना एक ही बुक में है? तो कौन सा बुक है? नवांजलि। कौन सा बुक है? नवांजलि। कौन सा बुक है? नवांजलि। तो नवांजलि केकर बुक है? शारदा प्रसाद शर्मा का पूरा रचना, एक यानी कि इसमें पूरा रचना है ये नवांजलि में। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। ऑप्शन नंबर इसका डी सही आंसर हो जाएगा। शारदा प्रसाद शर्मा का निधन झारखंड कर कौन जिला में हुआ? शारदा प्रसाद शर्मा का निधन झारखंड कर कौन जिला में होलक, है ना? तो कौन जिला में होलक? तो ऑप्शन नंबर इसका जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, रांची में जो है शारदा प्रसाद शर्मा कर <clears throat> निधन हुआ। भाई रांची में निधन हुआ तो कौन जगह निधन हुआ, कौन सा मेडिकल सेंटर में हुआ, ये आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं जल्दी, आपको एक मिनट के अंदर ही बताना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नागपुरी कवि रत्न शारदा प्रसाद शर्मा का निधन रांची में कौन जगह, कौन मेडिकल सेंटर में हुआ था? यानी कि कौन जगह कौन, है ना, एक होता है ना कि स्पेशल जगह की यही जगह है, ठीक है। तो कौन जगह और कौन मेडिकल सेंटर में हुआ था? तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, मेडिकल आर्केड, आर्केड मेडिकल सेंटर में हुआ था इनका निधन, ठीक है। नागपुरी कवि शारदा प्रसाद शर्मा का निधन कितने वर्ष में हुआ था? तो 84 वर्ष की अवस्था में इनका जो है मृत्यु हो गया था, यानी कि निधन हो गया था, ठीक है। 17 नंबर प्रश्न क्या कहता है, नागपुरी कवि शारदा प्रसाद शर्मा को विक्रमशिला विद्यापीठ जो विद्यापीठ है से काकर उपाधि मिलल हलक। यानी कि कहने का मतलब यह है कि आपको बार बार पूछ रहे हैं, बोल रहे हैं कि कवि रत्न, कवि रत्न, कवि रत्न है क्या भाई, ठीक है। तो उसे जान लेते हैं कि कवि रत्न है क्या। तो ये शारदा प्रसाद शर्मा को विक्रमशिला विद्यापीठ है ना से काकर उपाधि मिलक, तो कवि रत्न कर उपाधि मिलक। ऑप्शन नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। ये आपको ये जो है MCQ, कवियों के MCQ कैसा लग रहा है, ठीक है। एक चकता रौद की कहानी की ओर चलते हैं हम लोग। अभी जो ये समाप्त होगा उसके बाद हम लोग एकदम धड़ाधड़ एकदम स्टार्ट करेंगे, सो एकदम पूरा ख़त्म करके ही छोड़ेंगे, ठीक है। जहाँ ये आपका शिष्ट कहानियाँ जो ख़त्म हुआ, शिष्ट कथाएं, एकदम शिष्ट कथा खत्म होने का देरी है, आपका सिलेबस खत्म होने में 3 से 4 दिन लगेंगे, ठीक है। 3 से 4 दिन ओनली लगेंगे आपका सिर्फ ये शिष्ट कथाएं खत्म होने बाकी हैं, है ना। क्योंकि सारे का MCQ जो है टाइपिंग हो रहा है और बिना टाइपिंग हुए कैसे आप, आप लोग को दे दे, ठीक है। MCQ कुछ टाइपिंग होंगे और कुछ हैंड नोट्स होंगे, है ना। तो चलिए 18 नंबर जो प्रश्न कहता है क्या है, शारदा प्रसाद शर्मा को उर्दू पब्लिक लाइब्रेरी से कौन सम्मान मिलक? ये शारदा प्रसाद शर्मा को उर्दू पब्लिक लाइब्रेरी से कौन सा सम्मान मिला था? तो देखिए ये जो है संगीत कला संगम रांची का सम्मान इनको मिला था यहाँ से। अगला प्रश्न है 19 नंबर प्रश्न, कवि रत्न शारदा प्रसाद शर्मा कर गीत में कौन कौन भाव मिलेला। ये जो है कवि पर जो शारदा प्रसाद शर्मा है, इनके गीत में कौन कौन से भाव मिलते हैं? तो बहुरंगी गीत का भाव मिलता है और कला भाव मिलता है, ठीक है, यानी कि दोनों ऑप्शन नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट, अब देखिए ये तो था क्या चीज गीत में, है ना। नेक्स्ट 20 नंबर जो प्रश्न क्या कहता है, शारदा प्रसाद शर्मा कर काव्य में, ठीक है, का कर, है ना, गागर नहीं है, का कर भाव मिलेला या फिर बोध होवेला। तो यहाँ देखिए शारदा प्रसाद शर्मा जो काव्य है, काव्य में क्या चीज़ का बोध होता है, तो ये आधुनिक भाव मिलता है और नवा जीवन मूल्य, यानी कि ये दोनों भाव मिलते हैं, यानी कि इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दोनों हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। 21 नंबर प्रश्न है, कवि रत्न शारदा प्रसाद शर्मा कर द्वारा कौन नागपुरी कविता कर अच्छी तरह से वर्णन करल गेल हके। तो इसका जो सही आंसर क्या हो जाएगा, तो चलिए हम लोग देखते हैं इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी, जीना कहाँ झुमटा राग में। ये देखिए ये झुमटा राग में लिखा गया है। ये जो यहाँ जो आपका कविता है, कविता का नाम जीना कहाँ है, सिर्फ है, क्या चीज़ नाम है कविता का नाम, जीना कहाँ। लेकिन ये जो जीना कहाँ कविता लिखा गया है किस राग में लिखा गया है, झुमटा राग में। और यही जो है ये शारदा प्रसाद शर्मा का अच्छी तरह से ये कविता का वर्णन किए हैं शारदा प्रसाद शर्मा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। 22 नंबर प्रश्न है, कवि रत्न शारदा प्रसाद शर्मा के पुत्र निम्न में से क्या थे या फिर वो क्या करते थे और क्या चीज़ का पढ़ाई किए थे। तो देखिए ऑप्शन नंबर इसका ए सही हो जाएगा, अधिवक्ता, यानी कि वकालत किए थे और शारदा प्रसाद शर्मा भी वकालत किए थे। नेक्स्ट चलते हैं, क्या स्टेटमेंट दिए थे ये उनके पुत्र कवि रत्न शारदा प्रसाद शर्मा के पुत्र क्या बोले थे। शारदा प्रसाद शर्मा निम्न में से का कर पढ़ाई किए थे। तो ये जो होगा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, वकालत, अभी तुरंत आप लोग को बताया था मैंने। अगला प्रश्न है 24 नंबर प्रश्न क्या कहता है, नागपुरी कवि शारदा प्रसाद शर्मा के पुत्र का क्या नाम था। ठीक है, यानी कि इनके जो है पुत्र का क्या नाम था, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही, अवनीकांत शर्मा। क्या नाम था, अवनीकांत शर्मा। फिर से अवनीकांत शर्मा जो है किनका नाम था, किनके पुत्र का नाम था, तो शारदा प्रसाद शर्मा के पुत्र का जो नाम था अवनीकांत शर्मा। चलिए अगला प्रश्न है, <clears throat> किसने बताया कि किसने बताया कि शारदा प्रसाद शर्मा का अंतिम संस्कार गुमला के मुक्तिधाम में हुआ था। फिर से प्रश्न, फिर से प्रश्न बताया जा रहा है कि किसने बताया कि शारदा प्रसाद शर्मा का अंतिम संस्कार गुमला के मुक्तिधाम में हुआ। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अवनीकांत शर्मा, यानी कि उनके पुत्र बताया था स्टेटमेंट में जब इनका निधन हुआ था कि ये जो इनका अंतिम संस्कार हुआ था गुमला जिले के मुक्तिधाम में हुआ था। नेक्स्ट चलते हैं, अगला प्रश्न है 26 नंबर प्रश्न, शारदा प्रसाद शर्मा को कवि रत्न, ठीक है, कवि रत्न कर उपाधि कौन से ईस्वी में मिला था, यानी कि कौन से ईस्वी में इन्हें कवि रत्न कर उपाधि मिला। ठीक है, कवि रत्न का उपाधि कब मिला था, तो ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा, यानी कि 1982 में इनको कवि रत्न कर उपाधि मिला था। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। और आपको AD Jharkhand classes के साथ क्यों जुड़ना चाहिए, क्योंकि ये free of cost total course, यानी कि पूरा नागपुरी का फ्री कोर्स दे रहा है ऑन यूट्यूब, ठीक है। और पीडीएफ के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं 8863884281। धन्यवाद वॉचिंग फॉर this video. जय हिंद। तो वीडियो को थोड़ा सा स्किप ना कीजिएगा, एकदम अच्छे तरीके से कीजिएगा। क्यों हम आपसे हमेशा बोलते हैं कि AD Jharkhand classes के साथ क्यों जुड़ना चाहिए, क्योंकि AD Jharkhand classes full free class करवाता है ऑन यूट्यूब, ठीक है। एकदम सारी क्लास फ्री होते हैं, ठीक है ना। तो चलिए आज हम लोग क्लास की ओर चलते हैं। तो आज का जो प्रश्न है, क्वेश्चन जो है, पहला प्रश्न क्या है, सहनी उपेंद्र पाल नहन का जन्म कब होलक, मतलब कि कब होए रहे या फिर कब होए रहे, ठीक है। तो सहनी उपेंद्र पाल नहन जी का जो जन्म है कौन से ईस्वी में हुआ था, तो देख लीजिए इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, यानी कि 15 अक्टूबर जो है 1930 ईस्वी को जो इनका जन्म हुआ था उपेंद्र पाल नहन जी का। मैं फिर से बता दूं कि सहनी उपेंद्र पाल का उपनाम क्या है, तो ये जो नहन है ना, इन्हीं का यह जो नाम है नहन उपनाम है। उपनाम बहुत बार पूछ देता है और एग्जाम एक से दो बार एग्जाम में पूछा हुआ भी है, तो आप ये सब कंठस्थ रट लेंगे, ठीक है, उपनाम क्या है। नेक्स्ट दूसरा नंबर जो प्रश्न है क्या है, दूसरा नंबर जो प्रश्न है, सहनी उपेंद्र पाल नहन का जन्म कौन समय होलक। दूसरा प्रश्न क्या कहता है, यहीं से है, सहनी उपेंद्र पाल नहन कर जन्म कौन समय होलक। तो देखिए इसका जो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी देख लीजिए कार्तिक मास कर कृष्ण अष्टमी को इनका जन्म हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट, सहनी उपेंद्र पाल नहन कर जन्म कौन जिला में होए रहे, मतलब कहने का मतलब यह है कि इनका जो जन्म हुआ था कौन से जिला में हुआ था, ठीक है। रांची जिला, रांची, सिमडेगा, गुमला, ठीक है ना, कांके, कांके तो जगह है, जिला नहीं है। तो बताइए, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि इनका जो जन्म हुआ था गुमला में जन्म हुआ था सहनी उपेंद्र पाल नहन जी का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, सहनी होगा यहाँ, सहनी उपेंद्र पाल नहन कर जन्म कौन जगह होलक, ठीक है, कौन जगह होलक, तारा गुटू, गुनिया, घाघरा, गुमला सब, यानी कि ये देखिए ये तो तारा गुटू है, गुनिया जो है क्या हुआ, पोस्ट ऑफिस हुआ, थाना जो हुआ घाघरा हुआ, और ये गांव का नाम हुआ। यानी कि अगर आपसे गांव का नाम पूछे तो यानी यहाँ हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, यानी कि ये एक ही जगह है, जैसे तारा गुटू गांव का नाम है, गुनिया पोस्ट है, घाघरा थाना है और गुमला है, सो आप जानती हैं जिला है, तो ये सभी हो जाएगा। सहनी उपेंद्र पाल नहन का निधन कब हुए रहे, ठीक है। तो सहनी उपेंद्र पाल नहन जी का जो है, सनी नहीं है, ठीक है, सहनी उपेंद्र पाल नहन जी का जो है निधन कब हुआ था? तो ये जो निधन हुआ था इनका जो हुआ था, ऑप्शन नंबर देखिए कितना आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। 29 जुलाई 2021 को इनका जो है क्या हुआ था, निधन हुआ था। अब चलिए इनका तो निधन हुआ था भाई, लेकिन देख लेते कितने वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ था। ठीक है, इनका कितने वर्ष की आयु में निधन हुआ था। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। सहनी उपेंद्र पाल, छठा नंबर प्रश्न है, सहनी उपेंद्र पाल नहन कर मृत्यु कितने बछर की आयु में होलक? बछर यानी कि साल, वर्ष, ठीक है, यानी कितने वर्ष की आयु में इनका जो हुआ है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 90 साल, यानी कि 90 वर्ष की आयु में इनका क्या हुआ, निधन होलक। ठीक है, सातवां नंबर प्रश्न है, उपेंद्र पाल नहन का किस गांव में निधन होए रहे? तो इनका जो निधन हुआ, निधन हुआ था कौन से गांव में हुआ था? तो देख लीजिए ऑप्शन नंबर इसका ए सही हो जाएगा, गोकुल नगर गुमला में। कहाँ हुआ था? गोकुल नगर गुमला में। चलिए 8 नंबर प्रश्न हम लोग देखते हैं, सहनी उपेंद्र पाल नहा कर उपनाम का है के? तो देख लीजिए ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा कि सहनी उपेंद्र पाल नहन जी का जो उपनाम है वह उपनाम क्या है, नहन है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है तो जल्दी कमेंट सेक्शन में कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और दोस्तों मैं आपको सपोर्ट कर रहा हूँ ना, तो आप भी सपोर्ट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, सारे दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि जल्द से जल्द ये चैनल को भी पहचान मिले, क्योंकि देखिए ये न्यू चैनल है और ये आप लोग के लिए ही किया जा रहा है। और जितने भी सारे स्टूडेंट हैं मेरे सीजीएल वाले, और से भी अगर क्लास बेस्ट नहीं हुआ तो फिर का कहने का, ये जो क्लास होने वाले हैं ना, आप लोग के एक बहुत ही बड़ा सरप्राइज मिलने वाला है। ठीक है, बस 2 से 3 दिन और वेट कीजिए, इतना बड़ा सरप्राइज मिलेगा कि आपको कोई आपको पेड कोर्सेज खरीदने का जरूरत ही नहीं है। ठीक है, नो पेड कोर्सेज, आप यूट्यूब पर पूरा फ्री क्लास देख सकते हैं, क्योंकि मेरा जो है बस एक ही है मोटो जो है कि एकदम अच्छे से पढ़िए, अच्छा होना चाहिए कंटेंट, इससे अच्छा आपको कहीं नहीं मिल सकता है। ठीक है, है ना। तो चलिए 9 नंबर पर जो प्रश्न है क्या कहता है, आधुनिक काल में नागपुरी भाषा के प्रमुख लेखकों में निम्न में से कौन है? तो प्रमुख लेखकों में से आधुनिक काल में निम्न में से कौन से प्रमुख लेखक थे? तो जो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सहनी उपेंद्र पाल नहन जी ही क्या थे, आधुनिक काल के नागपुरी भाषा के प्रमुख लेखकों में से एक थे। 10 नंबर प्रश्न क्या कहता है, उपेंद्र पाल नहन द्वारा लगभग कितने पुस्तकों का प्रकाशन या फिर इनको जो है लिखा गया है? तो देखिए इ-, इ-, इनका जो पुस्तक लिखा गया है 20 से अधिक, मतलब 20 तक जो है ये पुस्तक लगभग लिख चुके हैं। ठीक है, बीपी केसरी बहुत अधिक, अ, जो है पुस्तक लिख चुके हैं।
अगला नंबर जो प्रश्न है क्या कहता है, सहनी उपेंद्र पाल नहन जी के पिता का क्या नाम रहे? सहनी उपेंद्र पाल नहन जी के पिता का क्या नाम रहे? तो देख लीजिए ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा डी, वीरेंद्र पाल सिंह जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नहन जी के माता का क्या नाम रहे? नहन जी के माता का क्या नाम रहे? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या है, देख लीजिए ऑप्शन नंबर सी, जनक नंदिनी। जनक नंदिनी किसके माता का नाम है? नहन जी का। नहन जी की माता का क्या नाम है? जनक नंदिनी। नहन जी की माता का क्या नाम है? जनक नंदिनी। पिता का, नहन जी के पिता का क्या नाम है? वीरेंद्र पाल सिंह। नहन जी के पिता का क्या नाम है? वीरेंद्र पाल सिंह। नहन जी का जन्म कब हुआ था? जन्म कब हुआ था? ये क्वेश्चन आपसे है, एच डब्ल्यू है, ठीक है। नहन जी का जन्म कब हुआ था? तो 15 अक्टूबर 1930 ईस्वी को। नहन जी का जो है आपका कौन से जिला में जन्म हुआ था? तो आपका जो है देखिए तारागुटू, तारागुटू गुमला में जन्म हुआ था, ठीक है। और इनका जो निधन हुआ, निधन कब हुआ? निधन जो ये है नहन जी का निधन कब हुआ? तो उनतीस जुलाई, 29 जुलाई 2021 को हुआ था। कितने वर्ष की आयु में? 90 वर्ष की आयु में, ठीक है। इनका उपनाम क्या है? तो उपनाम नहन है। ये सारे आपका जो रिवीजन एक बार हो जा रहा है। नहन जी को कौन कौन से पुरस्कार मिले हैं? तो झारखंड रत्न, ठीक है, झारखंड रत्न, झारखंड रत्न हो गए, झारखंड रत्न, सेवा रत्न, ये सब सारे उनको पुरस्कार मिले हैं, आप एक भी नहीं भूलेंगे, ठीक है। ये आपको सारा बताया जा रहा है ताकि आपका एक भी प्रश्न न छूटे। प्रफुल्ल कुमार, प्रफुल्ल, प्रफुल्ल सम्मान कौन से नागपुरी कवि को मिला है? तो इन्हीं को मिला है, नहन जी को, उपेंद्र पाल नहन को। बी सी सी एल, ठीक है, बी सी सी एल कोयला भारती राजभाषा पुरस्कार से किन्हें पुरस्कारित किया गया है? तो उपेंद्र पाल नहन जी का। उपेंद्र पाल नहन जी की पत्नी का क्या नाम था? ठीक है, चंद्रबली देवी। इनका विवाह कब हुआ था? 1950 ईस्वी में। तो दोस्तों इतना अभी देख लेते हैं और चलिए हम लोग क्वेश्चन की ओर चलते हैं, ठीक है। तो 13 नंबर प्रश्न देख लेते हैं, सहनी उपेंद्र पाल नहन कर विवाह कब होलक? तो देख लीजिए ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा, 1950 ईस्वी में। किनके साथ हुआ था? तो चंद्रबली देवी के साथ हुआ था। आगे हम लोग प्रश्न भी होगा शायद, ठीक है। चंद्रबली देवी के साथ इनका विवाह हुआ था। किनके साथ हुआ था? चंद्रबली देवी के साथ इनका विवाह हुआ था। इनके पत्नी का क्या नाम था? चंद्रबली देवी था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, सहनी उपेंद्र पाल नहन जी का शादी किसके साथ हुआ? किसके साथ हुआ था? याद अभी तुरंत बताए हैं। ऑप्शन नंबर बी जो सही आंसर हो जाएगा, चंद्रबली देवी। किसके साथ? चंद्रबली देवी। किसके साथ? चंद्रबली देवी के साथ जो है इनका विवाह हुआ संपन्न। नेक्स्ट अगला नंबर प्रश्न है, सहनी उपेंद्र पाल नहन की कितनी बेटियां थी? कितनी बेटियां थी? जल्दी बताइए कितनी बेटियां थी? तो ऑप्शन नंबर 2 जो सहनी उपेंद्र पाल नहन जी का जो है कितनी बेटियां? 2 बेटियां थी। सहनी उपेंद्र पाल, नेक्स्ट जो प्रश्न है 16 नंबर, सहनी उपेंद्र पाल नहन के कितने बेटे थे? सहनी उपेंद्र पाल नहन के कितने बेटे थे? जल्दी बताइए। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर, यानी कि 4 बेटे थे। कितने बेटे थे? 4 बेटे थे। नेक्स्ट प्रश्न जो है, सत्रह नंबर प्रश्न, एकदम ध्यान से गौर से सुनिएगा, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार पढ़ेंगे, लेकिन आपको एग्जाम में सही करके आना है, गलत करके नहीं आना है, क्योंकि हर एक एग्जाम ऐसे होता है जो आप जाना हुआ प्रश्न को आप गलत करके आते हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ देखिए सत्रह नंबर प्रश्न है, रामचरितमानस का नागपुरी अनुवाद निम्न में से कौन नागपुरी कवि कर ले? रामचरितमानस का नागपुरी अनुवाद निम्न में से कौन नागपुरी कवि कर, कर ले? तो देख लीजिए कौन नागपुरी कर ले, कौन वीर है, कौन एकदम एकदम वीर है। तो देख लीजिए ये जो है सही आंसर हो जाएगा option number B, Upendra Pal Nahan ji के द्वारा किया गया है रामचरितमानस का नागपुरी में अनुवाद। रामचरितमानस का अनुवाद जो है नागपुरी में कौन सा कवि किए हैं? तो ये उपेंद्र पाल नहन। ठीक है, नेक्स्ट जो प्रश्न है अठारह नंबर प्रश्न, सहनी उपेंद्र पाल नहन, सनी लिखा गया है, इससे आप कभी कोई डाउट नहीं करेंगे, सनी नहीं सहनी है। ठीक है, इससे किसी को प्रॉब्लम नहीं उत्पन्न होना चाहिए। यहाँ देखिए में से कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो देख लीजिए यहाँ सहनी उपेंद्र पाल नहन को कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो झारखंड रत्न, अभी तुरंत बताए थे आपको, पहला जो है झारखंड रत्न, दूसरा सेवा रत्न, ऑप्शन नंबर सी दोनों। तो देखिए जो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा, यानी कि सहनी उपेंद्र पाल नहन को दोनों पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न जो है, प्रफुल्ल सम्मान और बीसीसीएल कोयला भारती राजभाषा पुरस्कार से निम्न में से कौन नागपुरी कवि को देवल गेल के या फिर दिया गया है? तो देख लीजिए कौन, ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका option number D Upendra Pal Nahan. ठीक है, उपेंद्र पाल नहन को प्रफुल्ल सम्मान और बीसीसी, ठीक है, बीसीसीएल कोयला भारतीय राजभाषा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, उपेंद्र पाल नहन का विवाह कब होलक? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही आंसर उन्नीस सौ पचास ईस्वी में। नेक्स्ट नंबर प्रश्न जो है, उपेंद्र पाल नहन कर शादी किसके साथ हुआ? तो चंद्रबली देवी के साथ, option number A. Next, Kalidas की कविताओं का नागपुरी अनुवाद निम्न में से कौन नागपुरी कवि कर ले या फिर कौन किए थे? तो ये जो है option number C Upendra Pal Nahan के द्वारा किया गया था कालिदास का कविताओं का अनुवाद। ठीक है, तेईस नंबर प्रश्न है, उपेंद्र पाल नहन, ठीक है, उपेंद्र पाल नहन जी का शिक्षा में प्रवेश कौन से ईस्वी से हुआ? तो देख लीजिए कौन से ईस्वी से हुआ, तो ये उन्नीस सौ बावन ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, उन्नीस सौ बावन से इनका शिक्षा में प्रवेशिका हुआ था। नारद मोह लीला रचना निम्न में से कौन नागपुरी कवि कर, नागपुरी कवि कर रचना है? पीडीएफ में आपको एक भी गलती नहीं मिलेगा, पीडीएफ में आपको एक भी गलती नहीं मिलेगा। जब भी आप पीडीएफ खरीदते हो तो पीडीएफ में आपको एक भी गलती नहीं मिलेगा। ठीक है, आप एकदम निसंकोच रहिए। तो ऑप्शन नंबर जो है इसका कौन सा हो जाएगा, ये जो आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पच्चीस नंबर है, उलाहना क्या है? उलाहना कहा के, उलाहना जो है, उलाहना क्या है? तो ऑप्शन नंबर जो है क्या है, उलाहना जो है गीत संग्रह है। उलाहना क्या है? गीत संग्रह है। उलाहना क्या है? गीत संग्रह है। उलाहना किसके द्वारा लिखा गया है? तो सहनी उपेंद्र पाल नहन के द्वारा। नारद मोहलीला कहाँ से छपलक? नारद मोहलीला कहाँ से छपलक? पहले ये बताइए कि नारद मोहलीला किसके द्वारा लिखा गया है? तो सहनी उपेंद्र पाल नहन के द्वारा। किसके द्वारा? सहनी उपेंद्र पाल नहन के द्वारा। और ये कहाँ से छपा? तो हितैषी कार्यालय चाईबासा, हितैषी कार्यालय चाईबासा। यहाँ देखिए चाईबासा, चाईबासा दोनों जगह हो गया है, तो आप यहाँ सी और डी दोनों हो जाएगा, सी और डी दोनों।
अगला प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं। 27 नंबर प्रश्न, उपेंद्र पाल नहनकर जो गीत संग्रह है, ठीक है, उपेंद्र पाल नहनकर गीत संग्रह उलाहना कहाँ से छपलक? देखिए गीत संग्रह अभी तुरंत बताए थे, उलाहना क्या है, गीत संग्रह उलाहना के द्वारा रचल के लखे, तो उपेंद्र सहनी उपेंद्र पाल नहन के द्वारा। उलाहना उपेंद्र, उलाहना उपेंद्र, उलाहना उपेंद्र, रट लीजिए, कभी नहीं भूलिएगा, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्या चीज होगा, बी सही आंसर हो जाएगा, ए नहीं बी होगा। यानी कि देखिए बंगला प्रेस, यानी कि जो उलाहना का हुआ था बंगला प्रेस से ये छपा था, और ये जो है आपका हितैषी कार्यालय से जो देखो नारद मोहलीला, सी और डी दोनों हो जाएगा, है ना, सी और डी दोनों हो जाएगा हितैषी कार्यालय। नेक्स्ट अगला नंबर प्रश्न है 28 नंबर प्रश्न क्या था, मेवाड़ केसरी और अभिमन्यु युद्ध प्रस्थान कौन विधा में आए? तो ये कौन विधा राग छंद में छपा हुआ है, किनके द्वारा, उपेंद्र पाल नहन के द्वारा। किनके द्वारा, उपेंद्र पाल नहन के द्वारा मेवाड़ केसरी और अभिमन्यु युद्ध प्रस्थान कौन विधा में है, तो ये राग छंद में छपा हुआ है। नेक्स्ट अगला नंबर प्रश्न है 29 नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन रचना सहनी उपेंद्र पाल नहनकर द्वारा छपल नहीं खे? देखिए यहाँ जो रचना सहनी उपेंद्र पाल जी के द्वारा नहीं छपा हुआ है उस रचना के बारे में बताया जा रहा है। तो देखिए नागपुरी संगीत सौरभ, बी, दूसरा जो है बी नंबर रासलीला वर्णन, संगीत सुमांजलि, डी सभी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। यानी कि ये, ये तीनों ना इनका रचना नहीं छपा हुआ है, और भी रचना बहुत सारे हैं जो कि नहीं छपा हुआ है और अभी आपको बताया जा रहा है। तो ये वीडियो कैसा लग रहा है दोस्तों, जरूर कमेंट सेक्शन में जो भी मेरे स्टूडेंट्स देख रहे होंगे ना वो जरूर लिखेंगे, है ना। ये देखिए एकदम न्यू चैनल है, इसको ग्रो अप करना आपके हाथ में है, ठीक है। तो जितना अच्छा हो सके। चलिए जो तीसरा, जो तीसवां प्रश्न है क्या कहता है, सहनी उपेंद्र पाल नहन, ठीक है। और भी जो बोल रहे थे कि और भी बहुत सारे रचना है जो कि नहीं छपा हुआ है, तो सहनी उपेंद्र पाल नहन कर द्वारा निम्न में से कौन रचना नहीं छपा हुआ है, निम्न में से कौन रचना नहीं छपा हुआ है, नहीं छपा हुआ है, नहीं छपा हुआ है, याद रहे, ठीक ना। तो ऑप्शन नंबर ए है अम्बा मजन, बी है नागपुरी मात्राबद्ध कविता, तीसरा जो है पुटुस फूल, ये गद्य है, याद रहे पुटुस फूल क्या है, जो कि किनके द्वारा लिखा गया है, नहीं अभी छपा नहीं है, सिर्फ लिखा गया है, छपा नहीं है, लिखा गया है उपेंद्र पाल नहन के द्वारा लेकिन छपा हुआ नहीं है, याद रहे छपा हुआ नहीं है। तो ऑप्शन नंबर इसका डी सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए हम लोग अगला प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट 31 नंबर प्रश्न है, उपेंद्र पाल नहन कर काव्य संसार में क्या क्या चीज मिला है, मतलब काव्य में क्या क्या चीज का भाव मिला है, श्रृंगार और भक्ति कर भाव, प्रकृति और प्रेम कर भाव, हास्य और व्यंग कर भाव, यानी कि डी सही आंसर इसका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। नहन जी के द्वारा करम, करम एक कविता है, ठीक है, उसका जो रचना कौन से ईस्वी में हुआ है, तो देख लीजिए, जल्दी बताइए कमेंट सेक्शन में, अगर किन्हीं को पता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें। तो ऑप्शन नंबर ए है जो इसका एकदम सही और सही से भी सही आंसर हो गया, यानी कि उन्नीस सौ बिरासी में हो गया। और अभी तक आप लोगों ने नागपुरी कवियों का डिटेल्स, नाटक का MCQ और टोटल पूरे क्लास को नहीं देखा या फिर नागपुरी लोक कथा का पूरे क्लास को नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, एकदम लिंक में जाइए, एकदम चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। तो चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। उपेंद्र पाल नहन निम्न में से कौन नागपुरी जो निम्न में से कौन कविता को प्रधानता के रूप में दिया है या फिर दिखाया है? तो देख लीजिए कौन है, मतलब कौन कविता को सबसे प्रधान रूप में दिखाया है, तो ये जो है ऑप्शन नंबर ए करम। ठीक है, क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए करम। तो दोस्तों ये जो आपका है क्लास कैसा लगा, क्लास अच्छा लगा तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद वाचिंग फॉर this video, जय हिंद। और चलिए हम लोग इसी प्रकार से आगे हम लोग MCQ का क्लास करेंगे। और आज से मैं बता दे रहा हूँ कि ये जो क्लास होगी तीस तक क्लास होगा आपका कवियों यानी कि कवियों का मैराथन, महा मैराथन क्लास आएगा, कवियों का डिटेल्स और इसका MCQ के साथ आपकी क्लास क्लास आएगा। उसके बाद आपका जो है शिष्ट कहाँ थी यानी शिष्ट कथाएं स्टार्ट हो जाएंगे, आज से ही अपलोड होंगे, नहीं तो कल से शिष्ट कथाएं, एक चट्टा रौद, बिंझिया, सारे का जो कहानी है, शॉर्ट नोट सारे आपको बताए जाएंगे। फिर जो है कविता का, ठीक है, खंड ख में निकलेंगे ना तो एकदम एक एक दिन में चुटकी बजा के, और देखिएगा कि सरप्राइज आपको क्या मिलने वाला है। सरप्राइज आपको चाहिए तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा कि क्या सरप्राइज है, ठीक है। तो चलिए धन्यवाद वाचिंग फॉर this video, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, जय भारत। ठीक है,
प्राइस है ओनली टू नाइन्टी नाइन रखा गया है। कितना? टू नाइन्टी नाइन रखा गया है। ठीक है, भविष्य में आगे बढ़ सकता है, सो अगर समय है तो खरीद ले। और जो भी स्टूडेंट झार तो जो भी स्टूडेंट जैसे कि झारखंड का जो नोट्स का जो है, ठीक है, जो भी स्टूडेंट झारखंड के नोट्स में चालीस से प्रश्न पूछेगा, करंट अफेयर छुड़ाकर जितने स्टूडेंट झारखंड का क्वेश्चन सही करना चाहते हैं, तो यहाँ जो आपके पास AD Jharkhand classes के पास नोट्स अवेलेबल है, हैंड नोट्स, एक भी प्रश्न झारखंड से नहीं छूटेगा, प्लस सपोर्टेड आप एक, आपको एक बुक मिलेगा। ठीक है, तीन सौ अस्सी पेज का हैंड नोट्स है और एक सौ पचास पेज का एक बुक है, दोनों आप पढ़ लीजिए, आपका एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। ठीक है, और झारखंड का तो बात करें ओनली टू नाइन्टी नाइन, अगर झारखंड प्लस नागपुरी दोनों का आप लेते हैं तो आपको यहाँ जो ऑफर प्राइस रखा गया है ओनली फोर नाइन्टी नाइन रखा हुआ है। तो चलिए अभी हम लोग क्लास की ओर चलते हैं। क्लास है डॉक्टर बीपी केसरी के बारे में, फर्स्ट क्लास है। कहीं अगर कुछ त्रुटियां हो जाए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, उसको सुधारा जाएगा। ठीक है, ऐसे तो कहीं भी त्रुटियां नहीं है। चलिए, डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी, बीपी केसरी को ही विश्वेश्वर प्रसाद केसरी कहते हैं। तो डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी का जन्म कब होलक? तो इनका जो जन्म कब हुआ था चलिए बताइए। तो इनका जो जन्म हुआ था ऑप्शन नंबर ए यानी कि एक जुलाई उन्नीस सौ तैंतीस को हुआ था। कब हुआ था? एक जुलाई उन्नीस सौ तैंतीस को। नेक्स्ट प्रश्न आपका, हम जो है इसमें हर एक प्रश्न को हम ये स्टूडेंट्स का टाइम बर्बाद करने के लिए हर एक ऑप्शन नहीं बोलेंगे, ठीक है। टाइम आउट दे दिए कि आप लोग आंसर दीजिए, वैसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। आप लोग को जब पीडीएफ खरीदेगा तो आप लोग को सेट मिलेगा, ठीक है। दूसरा नंबर प्रश्न है, डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी का जन्म स्थान कौन जिला में आया है? तो कौन जिला में है, जल्दी बताएं, इतना समय आपको सिर्फ मिलेगा। तो ऑप्शन नंबर ए इनका रांची हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? रांची। तो विश्वेश्वर प्रसाद केसरी का जो है जन्म स्थली कौन से जिला में है? रांची जिला में है। नेक्स्ट प्रश्न आपका जो है, डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी का जन्म कौन जगह कौन स्थान पर हो रहे? तो देखिए रांची में तो जिला में तो समझ गए, अब हुआ कहाँ था? तो देख लीजिए यहाँ इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए पिठौरिया रांची में हुआ था। कहाँ हुआ था? पिठौरिया रांची में। तो बीपी केसरी का जो जन्म स्थान है वो कहाँ हुआ था? पिठौरिया रांची में। नेक्स्ट आपका जो प्रश्न है क्या कहता है भाई, प्रश्न की ओर चलते हैं। नागपुरी कवि डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी का निधन कब हो रहे? तो इनका जो है निधन कब हुआ था? तो निधन कब हुआ था? ऑप्शन नंबर ए 14 अगस्त 2016 को, 14 अगस्त 2016 को। तो इनका जो निधन हुआ था कब हुआ था? 14 अगस्त 2016 को। पांचवा नंबर प्रश्न क्या कहता है, डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी का निधन कितने वर्ष की आयु में होलक? तो कितने वर्ष की आयु में हुआ था? 83 वर्ष की आयु में हुआ था, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। यानी कि निधन जो है उनका जब 83 वर्ष हो गया था तब उनका निधन कितना? 83 वर्ष हो रहा था और 83 वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट आपका 6 नंबर क्लास है, नागपुरी कवि डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी के पिताजी का क्या नाम रहे? पिताजी का क्या नाम था? ठीक है, विश्वेश्वर प्रसाद केसरी के पिताजी का क्या नाम है? तो देख लीजिए इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी श्री शिवनारायण साहू, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न आपका जो यहाँ प्रश्न कंप्लीट होने वाला है, आपका यहाँ 80 प्रश्न है। कितने प्रश्न है? 80 प्रश्न है, ठीक है। तो दिल थाम के बैठिए और पूरे अच्छे से नोट्स कीजिए, जो आपको समझ में नहीं आए वो आप पूछ सकते हैं, और जो आपको लगे कि नोट करना चाहिए या पीडीएफ खरीदना चाहिए तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं 8863884281 पर। अभी जो है पीडीएफ का प्राइस ओनली 299 रखा हुआ है, ठीक है। 7 नंबर प्रश्न है, डॉक्टर बीपी केसरी की माता जी का क्या नाम रहे? तो जो डॉक्टर बीपी केसरी का माता जी का नाम था श्रीमती लगनी देवी। क्या नाम था? Lagan Devi, Shrimati Lagan Devi, option number A. Doctor BP Kesari की पत्नी का क्या नाम रहे? तो पत्नी का क्या नाम था बताइए जल्दी? Doctor Shanti Kesari, option number C इसका सही आंसर हो जाएगा। यानी कि डॉक्टर बीपी केसरी यानी कि विश्वेश्वर प्रसाद केसरी के पत्नी का क्या नाम था? शांति केसरी। क्या नाम था? शांति। डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी की कितनी पुत्रियां थी? ठीक है, पुत्रियां कितनी थी? तो 2 पुत्रियां थी। कितनी? 2 पुत्रियां। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसका। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका जो है क्या है, 10 नंबर प्रश्न, डॉक्टर बीपी केसरी के 2 पुत्रियों का नाम क्या था?
तो ऑप्शन नंबर ए है doctor Savita Kesari, B doctor Seema Kesari और सी दोनों। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी दोनों। ग्यारह नंबर प्रश्न क्या कहता है, डॉक्टर बीपी केसरी के कितने पुत्र थे? पुत्रियां तो भाई समझ गए कि दो थे, लेकिन पुत्र कितने थे डॉक्टर बीपी केसरी के, है ना, कितने पुत्र थे? तो यहाँ आपके है मात्र एक पुत्र थे, ठीक है। और पुत्र का क्या नाम था वो भी हम लोग जानेंगे। डॉक्टर बीपी केसरी के पुत्र का क्या नाम रहे? तो ऑप्शन नंबर ए है आनंद कुमार केसरी, संजय कुमार केसरी, ठीक है, option number C Sanjeev Kumar Goswami, D कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा option number B Sanjay Kumar Kesari सही आंसर हो जाएगा। यानी कि डॉक्टर बीपी केसरी के पुत्र का क्या नाम रहे? संजय कुमार केसरी। नेक्स्ट आपका जो थर्ड नंबर प्रश्न है तेरह नंबर, निम्न में से कौन नागपुरी कवि हिंदी में एमए और एमए में पीएचडी करलक? ठीक है, Visheshwar Prasad Kesari, option number D इसका सही आंसर हो जाएगा। चौदह नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई, डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी का पीएचडी कर शोध में का विषय रहे, क्या चीज़ का विषय था? तो नागपुरी गीतों में श्रृंगार रस। तो विश्वेश्वर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी का जो पीएचडी में विषय था हिंदी में, वो क्या, कौन सा विषय था? तो नागपुरी गीतों में श्रृंगार रस। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। डॉक्टर बी बीपी केसरी कौन कौन भाषा के कवि और लेखक थे? ठीक है, तो हिंदी और नागपुरी दोनों थे और बहुत सारे कॉलेज में ये प्रख्यात भी रहे हैं, काम भी किए हैं रीडर के रूप में, अध्यक्ष के रूप में हिंदी और नागपुरी के, ठीक है, इसे भी आप ध्यान में रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा, सी सही हो जाएगा, यानी कि हिंदी और नागपुरी दोनों के ये प्रख्यात थे, विख्यात थे। नेक्स्ट सत्रह नंबर प्रश्न क्या कहता है अभी, डॉक्टर बी बीपी केसरी को विक्रमशिला विद्यापीठ भागलपुर विश्वविद्यालय द्वारा कौन सा पुरस्कार देवल गेलक? ठीक है, तो कौन सा पुरस्कार दिया गया? विद्यासागर पुरस्कार, झारखंड रत्न, भारतेंदु हरिश्चंद्र सम्मान, कौन सा? तो ये जो है इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, विद्यासागर पुरस्कार जो है किनको दिया गया? डॉक्टर बीपी केसरी को। ठीक है, नेक्स्ट, डॉक्टर बीपी केसरी को विद्यासागर पुरस्कार कौन से ईस्वी में देवल गेलक? तो कौन से ईस्वी में दिया गया? उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में दिया गया। यानी कि जो देव विद्यासागर पुरस्कार यह भागलपुर से उनको मिला, किनको? बीपी केसरी को, विश्वेश्वर प्रसाद केसरी को। कब मिला? तो उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में। कितना? उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। उन्नीस नंबर प्रश्न क्या कहता है, नागपुरी कवि डॉक्टर बीपी केसरी को लोक सेवा समिति द्वारा कौन सा पुरस्कार देवल गेलक? देखिए यहाँ लोक सेवा समिति के द्वारा, अब देखिए इनको बहुत सारे पुरस्कार मिले हैं, तो लोक सेवा समिति के द्वारा कौन से पुरस्कार दिया गया है इनको? तो देख लेते हैं हम लोग। ऑप्शन नंबर ए झारखंड रत्न का पुरस्कार लोक सेवा समिति के द्वारा दिया गया, ऑप्शन नंबर ए सही है। डॉक्टर बीपी केसरी को ठीक है, डॉक्टर बीपी केसरी को झारखंड रत्न का पुरस्कार जो है कब मिला? ठीक है, तो इनको कब मिला? ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा, यानी कि 1999 ईस्वी में इनको मिला था। नेक्स्ट 21 नंबर प्रश्न क्या कहता है, डॉक्टर बीपी केसरी को भारतेंदु हरिश्चंद्र सम्मान कब मिलल रहे? तो कब मिला था इन्हें भारतेंदु हरिश्चंद्र का सम्मान जो था कब मिला था? 2003 ईस्वी मिला था। कितना? 2003 ईस्वी में। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र सम्मान बीपी केसरी को 2003 में मिला था। ठीक है, 22 नंबर प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। ये आपको जो है सेट MCQ कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें, क्योंकि मेहनत बहुत लगते हैं और ये आपको जो है free of cost AD Jharkhand classes पे सारे स्टूडेंट को मिल रहे हैं। ठीक है, आपको कोई पेड कोर्सेज खरीदने की ज़रूरत नहीं है, कोई पेड कोर्सेज वीडियो खरीदने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप एडी Jharkhand classes के साथ जुड़िए, आपका टोटल यहाँ कवर होगा। ठीक है, 90 प्लस स्कोर एकदम करेंगे। ठीक है, बस आप एकदम रट लीजिएगा, जो भी पढ़ाएं उसे रट लीजिएगा, उससे बाहर कभी प्रश्न नहीं आएगा, है ना। 22 नंबर प्रश्न है, और ज़्यादा MCQ के चक्कर में ना रहें। जो आपको जैसा कि शॉर्ट नोट्स दे दिया गया है ना, शॉर्ट नोट्स दे दिया गया है तो वही पढ़े, जो डिटेल्स दे दिया गया है वही पढ़ें। MCQ तो आपको दिया ही जा रहा है, लेकिन ज़्यादा MCQ के चक्कर में ज़्यादा आप पैसा खर्च ना करें, क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं है, वही चीज़ आपको घुमा फिरा कर देगा। ठीक है, तो आप खुद से स्टूडेंट्स हैं, उतना तो पढ़ सकते हैं, क्योंकि एडी Jharkhand classes में आपको इतना सारा कंटेंट्स दे दिया गया है कि आप एकदम 90 प्लस स्कोर कर सकते हैं, तो आप इधर उधर दौड़िए ना। 22 नंबर प्रश्न क्या कहता है, डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी को झारखंड गौरव सम्मान का पुरस्कार कब से सम्मानित करेगा? मतलब जो गौरव सम्मान पुरस्कार है इन्हें कब मिला था? तो इन्हें 2009 में मिला था। ऑप्शन नंबर इसका डी सही हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट 23 नंबर प्रश्न, डॉक्टर बीपी केसरी को राजभाषा सम्मान का पुरस्कार कब देवल जाए रहे? तो इनको कब राजभाषा पुरस्कार का सम्मान कब दिया गया था? ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि 2010 में इन्हें राजभाषा सम्मान का पुरस्कार दिया गया था। नेक्स्ट 24 नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई, 24 नंबर को देख लेते हैं। रांची दूरदर्शन केंद्र से केंद्र सम्मान पुरस्कार डॉक्टर बीपी केसरी को कौन से ईस्वी में मिल रहे? तो भाई चलिए देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर जो है इसका बी, 2010 में ही रांची दूरदर्शन केंद्र से इनको केंद्र सम्मान पुरस्कार दिया गया था। केंद्र सम्मान पुरस्कार बीपी केसरी को कब दिया गया था? तो 2010 में। नागपुरी, नागपुरी 2010 में कौन कौन से, मतलब कि बीपी केसरी को 2010 में कौन कौन से पुरस्कार मिला था? तो पहला जो है यहाँ बीपी केसरी छूट गया है, बीपी केसरी। आप सेंटेंस थोड़ा सा बना सकते हैं, आप जब पीडीएफ कर देंगे तो यहाँ आप लिख लेंगे। ठीक है, नागपुरी 2010 में, कहने का मतलब कि नागपुरी कवि, कौन नागपुरी कवि को 2010 में पुरस्कार निम्न में से मिला? तो राज, या तो फिर आप ये कर सकते हैं डॉक्टर बीपी केसरी को 2010 में कौन कौन से पुरस्कार मिला था? राजभाषा सम्मान पुरस्कार, रांची दूरदर्शन केंद्र सम्मान पुरस्कार, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा सी।
छब्बीस नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई? डॉक्टर बीपी केसरी का जन्म पिठौरिया में कौन से परिवार में हो रहे? ठीक है, पिठौरिया में कौन से परिवार में हो रहे? तो ये जो है ऑप्शन नंबर सी दोनों हो जाएगा, यानी कि आपका केसरवानी मारवाड़ी दोनों में हुआ था, यानी कि वही होता है। नेक्स्ट सत्ताईस नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई? डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी उन्नीस सौ सत्तावन में सहायक प्रोफेसर के रूप में, ठीक है, रूप में कहाँ अपना कैरियर शुरुआत कर ले रहे हैं? तो ये डाल्टनगंज जीएलए कॉलेज से स्टार्ट किए थे, ठीक है। निम्न में से कौन नागपुरी कवि रामदयाल मुंडा के साथ रांची विश्वविद्यालय में जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा विभाग का स्थापना कर ले रहे? तो कौन? विश्वेश्वर प्रसाद केसरी, यानी कि ये रामदयाल मुंडा के साथ मिलकर जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा का विभाग का स्थापना किए थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा। कब किए थे भाई? तो डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग का स्थापना रामदयाल मुंडा के साथ मिलकर कब कर ले रहे हैं? तो उन्नीस सौ कितना अस्सी में ये किए थे। ऑप्शन नंबर इसका ए सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, तीस नंबर प्रश्न, अस्सी प्रश्न है, ठीक है, हड़बड़ाएंगे ना क्योंकि पूरा कराया गया है, ठीक है। डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी ने अपने पत्नी शांति केसरी के साथ मिलकर नागपुरी संस्थान कहाँ स्थापना किया है? तो पिठौरिया रांची में। इकतीस नंबर प्रश्न क्या कहता है? डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी अपने पत्नी के साथ शांति केसरी के साथ मिलकर पिठौरिया में नागपुरी संस्थान की स्थापना कब किए थे? ये भी देख लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सत्रह फरवरी दो हज़ार दो में। कब? दो हज़ार दो में। नेक्स्ट आपका जो प्रश्न है, डॉक्टर बीपी केसरी नागपुरी संस्थान के पुस्तकालय में आदिवासी और क्षेत्रीय भाषा के कितने पुस्तक लिख चुके हैं? तो कितने पुस्तक लिख चुके हैं ये डॉक्टर बीपी केसरी? पाँच सौ बीस, ठीक है, पाँच सौ बीस पुस्तक लिख चुके हैं। किस मैटर पर भाई? आदिवासी और क्षेत्रीय भाषाओं के क्षेत्र में। डॉक्टर बीपी केसरी नागपुरी संस्थान के पुस्तकालय में अंग्रेजी साहित्य के कितने पुस्तक लिख चुके हैं? अंग्रेजी साहित्य का तो पाँच सौ पंद्रह, अंग्रेजी, अंग्रेजी पाँच सौ पंद्रह, अंग्रेजी पाँच सौ पंद्रह, ठीक है, अंग्रेजी कितने पुस्तक? पाँच सौ पंद्रह लिख चुके हैं ना। नेक्स्ट चौंतीस नंबर प्रश्न है, डॉक्टर बीपी केसरी अभी तक कितने पत्रिकाएं लिख चुके हैं? अभी तक तो एक सौ बानवे पत्रिका लिख चुके हैं। नेक्स्ट आपका जो प्रश्न है, डॉक्टर बीपी केसरी नागपुरी संस्थान के पुस्तकालय में आदिवासी और क्षेत्रीय भाषाओं के कितने हिंदी साहित्य में पुस्तकें लिख चुकी हैं, लिख चुके हैं? तो ये पंद्रह सौ छप्पन पुस्तकें लिख चुके हैं। छत्तीस नंबर प्रश्न है, डॉक्टर बीपी केसरी नागपुरी में कितने पत्रिकाएं लिखे हैं? कितने? तीन हजार तीन सौ बानवे पत्रिकाएं लिख चुके हैं। डॉक्टर बीपी केसरी यानी कि विश्वेश्वर प्रसाद केसरी के केसरी नागपुरी भाषा के सड़सठ कवियों का कितने कविताएं लिखे हैं? सड़सठ कवियों का, तो ये जो है हो जाएगा एक सौ सत्रह कविताएं लिखे हैं सड़सठ कवियों के बारे में। ठीक है, नेक्स्ट जो आपका प्रश्न है बहुत ही आसान कर देगा AD Jharkhand classes, ठीक है, एकदम गर्दा उड़ा जाएगा, कोई भी ना धज्जियां उड़ा दिया जा रहा है। ठीक है, डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी नागपुरी के कितने कवियों की जीवनी अभी तक लिख चुके हैं? जीवनी कितने लिख चुके हैं? तो छह सौ पैंतालीस। और कविता कितने लिखे हैं? एक सौ सत्रह। याद रखेंगे ये सब। डॉक्टर बीपी केसरी के द्वारा अभी तक टोटल कुल मिलाकर कितने कविताएं लिखा गया है? ऑप्शन नंबर बी पैंतीस हजार, ऐसा बोला जाता है। ठीक है, ये बुक से है, कोई कंफ्यूजन ना रखेंगे। डॉक्टर बीपी केसरी के द्वारा अभी तक कितने लोकगीत की रचना करल गेल है? तो अभी तक कितने? ऑप्शन नंबर है दो हज़ार, चार हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, देख लीजिए चार हज़ार अभी तक टोटल लोकगीत लिख चुके हैं। लोकगीत कितने लिखे हैं? लोकगीत चार हज़ार। इकतालीस नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई? डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी डाल्टनगंज के कौन से कॉलेज में प्राध्यापक के पद पर प्राध्यापक, ठीक है, के पद पर काम किया था? तो Ganesh Lal Agarwal, option number A, GLA college में। ठीक है, जो भी इधर पलामू क्षेत्र के लोग होंगे वो जीएलए कॉलेज के अच्छे तरह से जानते होंगे। ठीक है, जय झारखंड निम्न में से कौन नागपुरी कवि कर पत्रिका है? तो ये विश्वेश्वर प्रसाद केसरी कर। नेक्स्ट, जय झारखंड नागपुरी पत्रिका जय झारखंड बीपी केसरी के द्वारा कहाँ से निकल रहे? यहाँ जय झारखंड नहीं होगा, तो कहाँ से निकल रहे तो ये बताइए आप लोग, कहाँ से निकला हुआ था? तो ऑप्शन नंबर देखिए डाल्टनगंज से ये जय झारखंड निकला हुआ था। नागपुरी हलधर परिषद पत्रिका केकर रचना है? तो बीपी केसरी कर रचना के बारे में है। डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी को चलत फिरत का कहल जाता था? तो पुस्तकालय कहा जाता था, चलता फिरता पुस्तकालय कहा जाता था, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे बुक लिख चुके, लिख चुके थे। जिंदगी का रचना कौन नागपुरी कवि के द्वारा लिखा गया था? तो option number A doctor Vishweshwar Prasad Kesari के द्वारा। नेक्स्ट जो आपका प्रश्न है, कहिया तक किसके द्वारा लिखल गेल हके, कौन नागपुरी कवि के द्वारा लिखल गेल हके? तो ये विश्वेश्वर प्रसाद केसरी के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। डॉक्टर विश्वेश्वर प्रस-, प्रसाद केसरी के रचना निम्न में से का चीज कर भाव मिलेला? तो सरल गलल शोषित पीड़ित उपेक्षित झारखंड मनुष्य कर दुख का भाव, यानी कि सभी मिलता है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट, नागपुरी कवि और उनका काव्य केकर द्वारा रचल गेल हके? तो वीपी केसरी के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आपका जो प्रश्न क्या कहता है, अड़सठ नंबर प्रश्न, नागपुरी लोकगीत वृहत संग्रह, ठीक है, के द्वारा रचल गेल हके कौन सा? तो ये जो है आपका ऑप्शन नंबर है, जो लोकगीत का बृहत संग्रह केकर द्वारा रचल गेल हके? तो विश्वेश्वर प्रसाद केसरी के द्वारा। उनहत्तर नंबर जो प्रश्न है, नागपुरी भाषा उद्गम और विकास कौन कवि रचले है? तो option number A Vishweshwar Prasad Kesari. Next समस्या, सत्तर नंबर जो प्रश्न है, समस्या और संभावनाएं केकर रचना आहे? तो ये जो है विश्वेश्वर प्रसाद केसरी की रचना है। नेक्स्ट जो प्रश्न है आपका, सांस्कृतिक अवधारणा उर्फ नेरवा लोटा कौन कवि के द्वारा लिखल रचना है के? तो ये जो है option number C BP Kesari के द्वारा लिखा गया है। चलिए नेक्स्ट आपका जो प्रश्न है 72 नंबर, ठाकुर विश्वनाथ शाही के रचनाकार कौन है? तो डॉक्टर प्रसाद केसरी यानी कि बीपी केसरी। 73 नंबर प्रश्न, सिर्फ 16 सुरक्षित केकर द्वारा लिखल गए के? उपेंद्र पाल नहन, बीपी केसरी, सत्येंद्र सिंह, सम बिहारी बाबू। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बीपी केसरी। ठीक है, नेक्स्ट अगला प्रश्न क्या है? सभी सुरक्षित हैं है ना, इकर कवि कौन है? तो ये BP Kesari, option number B. कवि रत्न शारदा प्रसाद शर्मा रचना के रचयिता कौन है? तो BP Kesari, option number D. ठीक है, नेक्स्ट, नागपुरी गीतों में श्रृंगार रस किसके द्वारा लिखल गया के? तो बीपी केसरी के द्वारा, है ना। नेक्स्ट अगला जो प्रश्न है क्या है? चरित्र निर्माण और झारखंड के सदन के रचनाकार कौन है? तो option number B doctor Vishweshwar Prasad Kesari. मैं झारखंड में हूँ यात्रा संस्मरण किसके द्वारा लिखा गया है? तो बीपी केसरी के द्वारा लिखा गया है। छोटा नागपुर का इतिहास किसके द्वारा लिखा गया है? तो बीपी केसरी के द्वारा लिखा गया है। ठीक है, नेक्स्ट 80 नंबर जो प्रश्न है, साहित्य के तत्व और आयाम साहित्यिक सिद्धांत पर रचित है। तो ये जो इसके रचनाकार है, रचयिता कौन है? तो doctor BP Prasad Kesari, option number A. Jharkhand यानी कि 81 नंबर पर झारखंड भाषाओं की समस्या और संभावनाएं किसके द्वारा लिखल गया है? तो बीपी केसरी के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट आपका जो है बीपी केसरी के द्वारा लिखल रचना जो एकदम आपको रट लेना है, ये सारे रचना को आप एकदम से रट लेंगे। ठीक है, कौन कौन सी रचना है? नागपुरी भाषा और साहित्य इनके द्वारा लिखा गया है। साहित्य के तत्व और आयाम जो साहित्यिक सिद्धांत पर लिखा गया है। झारखंड भाषाओं की समस्या और संभावनाएं, छोटा नागपुर का इतिहास इनके द्वारा लिखित रचना है। झारखंड आंदोलन की वास्तविकता, चरित्र निर्माण, झारखंड के सदन, मैं झारखंड में हूँ यात्रा संस्मरण है। ठीक है, ओम विश्वविद्यालय नमः, कवि रत्न शारदा प्रसाद शर्मा, ये सब किनके द्वारा? बीपी केसरी के द्वारा लिखा गया है। नागपुरी गीतों में श्रृंगार रस, सिर्फ 16 सुरक्षित तो सभी सुरक्षित हैं। सत्यार्चन, ठाकुर विश्वनाथ सांस्कृतिक अवधारणा, सांस्कृतिक झारखंड, समस्याएं और संभावनाएं, नागपुरी भाषा उद्गम और विकास, रेडियो ले, ठीक है, दुई नाटक ऐसा लिखा गया है। नागपुरी लोकगीत बृहद संग्रह, नागपुरी कवि और उनका काव्य। ये टोटल जो रचना है किनके द्वारा? बीपी केसरी के द्वारा लिखा गया है, तो ये अवश्य रट लेंगे। तो दोस्तों आपको ये जो सेट है आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करेंगे, क्योंकि आपका जो है यहाँ बहुत ही मेहनत लगते हैं कोई भी क्लास को कराने में। ठीक है, ऐसे ही नहीं होते। जब आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करते हो या फिर लाइक करते हो तो उत्साह भी बढ़ता है और भी वीडियो बनाने का उत्साह बढ़ता है। तो सारे वीडियो का जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और जो भी स्टूडेंट्स पीडीएफ खरीदना चाहते हैं वो इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ जो है आपका टोटल अबाउट बीपी केसरी के बारे में टोटल MCQ प्रैक्टिस सेट हुआ। और ये कैसा लगा जरूर कमेंट सेक्शन में करेंगे, और अच्छा लगा तो जय हिंद जरूर लिखेंगे। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। Thanks for watching this video. YouTube पर, ठीक है, अगर पीडीएफ खरीदना हो तो इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, double eight six three double eight four two eight one, जो JSSC CGL नगर पालिका के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और मैं बता दूं कि कुछ दिन में ad Jharkhand classes का ऐप भी आ जाएगा। बस ऐप जो है बहुत ही जल्द लॉन्च होने वाला है, ठीक है, जो आपको ऐप में सारी सुविधा दिया जाएगा, ठीक है, ऐप में सारी सुविधा दी जाएगी। सेट का प्रैक्टिस सेट बहुत सारे रहेंगे, झारखंड का पीडीएफ नोट्स रहेगा, ठीक है, नागपुरी का संपूर्ण तैयारी रहेगा, यानी कि जितना भी क्लास होता है सारा चीज़ रहेगा। लैब स्टैंड का जो है वो भी क्लास रहेगा, है ना, यानी कि जितने क्लास होते हैं सारे क्लास रहेंगे, है ना। और आप वहाँ फुल प्रैक्टिस सेट मार सकते हैं। और नागपुरी का संपूर्ण जो MCQ आप प्रैक्टिस सेट बोल रहे थे ना, वहीं रहेगा। कहाँ? आपका जो ऐप लॉन्च होगा वहीं रहेगा। तो आप लोग ऐप का बस कुछ दिनों आपके सामने आ जाएगा और वेट कीजिए, उसी में आपका सारा प्रैक्टिस सेट होगा, टोटल प्रैक्टिस सेट होगा ये CGL nagpuri का और झारखंड का भी। प्रैक्टिस सेट बहुत ही बेहतरीन आने वाले हैं, 50 सेट रहेंगे, ठीक है, झारखंड के 50 सेट आने वाले हैं, 40-40 क्वेश्चन का CGL के लिए 50 सेट, ठीक है, जिसका अगर आप पीडीएफ खरीदना चाहते हैं तो 199 उसका प्राइस रहेगा, ठीक है। ये 50 सेट रहेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट। और भी सेट आ सकते हैं, ठीक है, और भी सेट मिलेंगे, लेकिन अभी 50 सेट को कंफर्म कराया गया है, ठीक है। तो नईमुद्दीन मिर्दाहा के बारे में चलिए हम लोग पढ़ते हैं। नईमुद्दीन मिर्दाहा, कवि नईमुद्दीन मिर्दाहा कर जन्म कब हो रहे? तो कवि नईमुद्दीन मिर्दाहा का जन्म जो है कब हुआ था, बताइए जल्दी। तो इस इनका जो जन्म हुआ था ऑप्शन नंबर सी 14 जून 1936 को। कब हुआ था? 14 जून 1936। अरे भाई मैं बता दूं कि नईमुद्दीन मिर्दाहा का जन्म कब हुआ था, तो 1936, 1936। देखिए नई उन्नीस, नई उन्नीस, ऐसे आप थोड़ा सा मिलाकर कर ले, ठीक है। नई 1936, नईमुद्दीन 1936, ठीक है, 14 जून 1936 को नईमुद्दीन मिर्दाहा का जन्म हुआ था। नेक्स्ट, नई नागपुरी कवि, दूसरा नंबर प्रश्न है, नागपुरी कवि नईमुद्दीन मिर्दाहा कर जन्म कौन स्थान में हुआ था या होलक, ठीक है, कौन स्थान में होलक, तो जल्द बताएं। इसका जो ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी हो जाएगा, यानी कि नईमुद्दीन मिर्दाहा का जो जन्म है कादोजोरा, बेड़ो, घाघरा, गुमला में हुआ था, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका डी सही हो जाएगा, ठीक है। नईमुद्दीन मिर्दाहा, मिर्दाहा के, ठीक है, मिस टाइपिंग हो गया है, इसके लिए टेंशन ना लेंगे, खुद से समझ लेंगे। नईमुद्दीन मिर्दाहा के पिताजी का का नाम हलक, तो पिताजी का क्या नाम था भाई, पिताजी का क्या नाम था नईमुद्दीन मिर्दाहा का? तो देखिए यहाँ ऑप्शन नंबर इसका शेख हो जाएगा, शेख अमीर उद्दीन मिर्दाहा। तो पिताजी का क्या नाम था? शेख अमीर उद्दीन मिर्दाहा, ठीक है। और इनके पुत्र का क्या नाम था? नईमुद्दीन मिर्दाहा, ठीक है। तो दोनों मिर्दाहा मिर्दाहा है, इसका मतलब ये आपको नहीं मार देना है। जो नईमुद्दीन मिर्दाहा के थे वो उनके पिता क्या थे? अमीर थे। ये अमीर आपको मिलेगा, ठीक है। नईमुद्दीन मिर्दाहा के पिता अमीर थे, इसलिए इनके पिता का नाम क्या है? शेख अमीर उद्दीन मिर्दाहा, ठीक है। ये याद करने का ट्रिक है। नईमुद्दीन मिर्दाहा के माता जी का क्या नाम था? तो माता जी के का नाम हलक, ठीक है। तो माता जी का क्या नाम था? महन बीबी, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी महन बीबी। माता जी का क्या नाम था नईमुद्दीन मिर्दाहा का? ठीक है, महन बीबी। नेक्स्ट, नईमुद्दीन नागपुरी कवि, 5 नंबर प्रश्न है, नागपुरी कवि नईमुद्दीन मिर्दाहा कौन स्कूल से मैट्रिक पास किए थे या करलक, कौन स्कूल से, ठीक है, तो बताएंगे जल्द ही। तो ये इसका जो है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, आदिम जाति सेवा मंडल हाई स्कूल भरनो से। आदिम जाति सेवा मंडल हाई स्कूल भरनो से ये मिर्दाहा जी क्या किए थे? क्लास किए थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। और ये आपको MCQ का क्लास कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें, ठीक है। 6 नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन नागपुरी कवि अनुमंडल पदाधिकारी रांची के ऑफिस में 1.5 महीना तक काम करलक, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, नईमुद्दीन मिर्दाहा जी जो हैं अनुमंडल पदाधिकारी के पद पर रांची में ऑफिस रहे थे, 1.5 महीना तक काम किए थे, ठीक है। कितने महीना तक? 1.5 महीना तक। ये आपको अलग से भी पूछ सकता है। नईमुद्दीन मिर्दाहा, 7 नंबर प्रश्न है, नईमुद्दीन मिर्दाहा राजस्व विभाग में कर्मचारी के पद पर, ठीक है, मतलब कि ये काम करने लगे थे कब से, ठीक है, यहाँ कब से होगा, पुलिस नहीं होगा, कब से पद पर कब से काम करने लगे थे। तो ये जो है नईमुद्दीन राजस्व विभाग में उन्नीस से काम इनका राजस्व विभाग में कर्मचारी के पद पर होने लगा था, ठीक है। नेक्स्ट आपका जो प्रश्न है, कर्मचारी के पद पर कितना वर्ष तक के बाद त्यागपत्र दे दिए थे? जो नईमुद्दीन मिर्दाहा हैं, 8 नंबर है, ठीक है, नए कर्मचारी के पद पर कितना वर्ष के बाद वो त्यागपत्र किए थे कर्मचारी के पद से? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2.5 वर्ष के बाद कर्मचारी के पद से ये इस्तीफा दे दिए थे नईमुद्दीन मिर्दाहा जी। निम्न है 9 नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन नागपुरी कवि कोलेबीरा अंचल में कर्मचारी पद पर योगदान किया? ठीक है, यहाँ जो है कोलेबीरा अंचल, अंचल कहने का मतलब है कि सीओ ऑफिस में एक ब्लॉक होता है, वीडियो वहाँ के मतलब कि मेन इंचार्ज में रहते हैं और अंचल में सीओ रहते हैं। ठीक है, तो वो कोलेबीरा अंचल में कर्मचारी के पद पर काम किए थे कौन? तो ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा, नईमुद्दीन मिर्दाहा। 10 नंबर प्रश्न है, नईमुद्दीन मिर्दाहा कोलेबीरा में कर्मचारी पद से कब सेवानिवृत्ति हुए या कब पाए? ठीक है, बहुत बेहतरीन प्रश्न है। अगर आप लोग को पता है, आप लोग को बता दिया गया है इसका डिटेल्स, कुछ MCQ छूट गए थे उसको कवर कराया जा रहा है। ठीक है, नहीं तो total class free of cost YouTube पर करा दिया गया है, है ना। टोटल क्लास, संपूर्ण क्लास जिसको बोलते हैं ना। तो ये जो है कोलेवीरा में अंचल में जो कर्मचारी के पद पर हुए थे, वहाँ से कब इस्तीफा दिए थे? इस्तीफा नहीं, सेवानिवृत्त हुए थे, मतलब लास्ट तक वर्क यहीं किए थे, अंतिम वर्क। ठीक है, तो ये जो है आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 31 अगस्त 1996, यानी कि 31 अगस्त 1996 तक ये कोलेवीरा अंचल में काम किए थे कर्मचारी के पद पर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न क्या कहता है भाई, 11 नंबर प्रश्न, नागपुरिया समाज के सचिव किसे चुना गया निम्न में से? नागपुरिया समाज कर सचिव किसे चुना गया निम्न में से? तो ये आपका हो जाएगा सी सही आंसर, सी नईमुद्दीन मिर्दाहा। ठीक है, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ, नागपुरी का रसखान किसे कहा जाला, है ना, किसे कहा जाता है नागपुरी का रसखान? आप बताइए, उपेंद्र पाल नहन, कुमारी बासंती, ठीक है, कवि रत्न शारदा प्रसाद शर्मा, नईमुद्दीन मिर्दाहा। ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है और जल्द ही कीजिए। ठीक है, नईमुद्दीन मिर्दाहा को नागपुरी समाज का सचिव कब चुना गया था? नागपुरी समाज का या फिर बीपी केसरी, ये आपके पास ऑप्शन है कि नागपुरी का रसखान किसे कहा जाता है। नईमुद्दीन मिर्दाहा को नागपुरी समाज का सचिव कब चुना गया था? ठीक है, जल्दी बताएं भाई, नागपुरी समाज का सचिव इन्हें 2 जून 1968 को चुना गया था। कब? 2 जून 1968 को, यानी कि भाई 2 जून को और ये 1968 को, ठीक है, किनको चुना गया था? नईमुद्दीन मिर्दाहा को। ठीक है, ये चुना गया था समाज सचिव। नेक्स्ट 13 नंबर प्रश्न क्या है भाई,
तेरह नंबर प्रश्न क्या कहता है, नागपुरी कहानी संग्रह मेजूर पाइक, बाइक नहीं है पाइक है, ये आप लोग भी जानते हैं, डिटेल्स जाने होंगे, ठीक है। पाइक किसके द्वारा लिखा गया है, ठीक है, मेजूर पाइक कहीं कहीं मिस प्रिंट हो जाता है, ठीक है ना, इसके लिए आपको खुद से सुधारने होंगे। तो नागपुरी कहानी संग्रह मेजूर पाइक किसके द्वारा लिखा गया है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ये नईमुद्दीन मिर्दाहा, ठीक है। मतलब नया नया पंख जन्म लेना, ऐसे आप ट्रिक से याद करते हैं, ट्रिक से याद कर सकते हैं। नईमुद्दीन है ना, तो नई से लेंगे नया और पाइक से लेंगे पंख, तो नया नया पंख जन्म लेना, वो नईमुद्दीन मिर्दाहा का ये कहानी संग्रह है। नेक्स्ट चौदह नंबर प्रश्न है, करम कर जुगत और जितिया कर गोतिया केकर द्वारा लिखा गया है, केकर द्वारा लिखल गया है, तो ये जो है ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा, यानी कि ये नईमुद्दीन मिर्दाहा के द्वारा लिखा गया है। पियासल मैना और सहिया कर भेंट किसके द्वारा लिखा गया है, ऑफ कोर्स नईमुद्दीन मिर्दाहा के द्वारा लिखा गया है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा इसका। एक कांधी केवरा कर फूल और एक छत की फूल किसके द्वारा लिखा गया है भाई, तो ये इनके द्वारा ही लिखा गया है, नईमुद्दीन मिर्दाहा के द्वारा। चलिए, नईमुद्दीन मिर्दाहा जी को विक्रमशिला हिंदी विद्यापीठ भागलपुर से किसका उपाधि मिला है, तो भाई यहाँ से इनको किसका उपाधि मिला है आप बताएं। तो देख लीजिए यहाँ कवि रत्न का उपाधि यहाँ से मिला है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अठारह नंबर प्रश्न क्या कहता है, वीडियो लापुंग सियो बेड़ो से कौन नागपुरी कवि को सम्मान से सम्मानित किया गया है, यानी कि कौन यहाँ सम्मान से सम्मानित नहीं, ये जो सम्मान मिला है ये किसे मिला है, ठीक है, ये है कौन कवि को, कौन नागपुरी कवि को ये सम्मान से सम्मानित किया गया है, ये सम्मान है, ठीक है, वीडियो लापुंग और सियो बेड़ो, तो ये नईमुद्दीन मिर्दाहा है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए उन्नीस नंबर प्रश्न है, नागपुरी समाज बेड़ो से कौन नागपुरी कवि को सम्मान मिला है, तो ये नईमुद्दीन मिर्दाहा को मिला है, बेड़ो होगा। बीस नंबर प्रश्न क्या कहता है, नागपुरी कवि नईमुद्दीन मिर्दाहा को निम्न में से कौन कौन सम्मान मिला हुआ है, तो ठीक है, कौन कौन, इंद्रधनुष कला केंद्र पालकोट, बिहार सरकार, झारखंड सरकार, नागपुरी सेवा संघ रांची, सारे मिले हैं, ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा, ठीक है। इक्कीस नंबर प्रश्न है, नागपुरी कवि नईमुद्दीन मिर्दाहा के कविता में क्या क्या चीज़ बगरा मिलेला, यानी कि बहुत ज़्यादा मिलता है, तो मर्दानी झूमर, ठीक है, डमकच, पावस, उदासी, जनी झूमर, सभी, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। तो दोस्तों आपका यहाँ जो हुआ
नागपुरी कवियों का जो है MCQ नईमुद्दीन मिर्दाहा का ये टोटल कंप्लीट हुआ। और ये आपको कैसा लगा प्रैक्टिस सेट, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करेंगे। आप लोग के लिए इतना मेहनत किया जा रहा है तो आप लोग भी भाई मेहनत कीजिए। जो भी स्टूडेंट्स देख रहे हैं वीडियो को, और इसी प्रकार से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए, ठीक है, नए नए क्लास पाने के लिए, और झारखंड का एकदम बेहतरीन क्लास आने वाला है, ठीक है ना। वैसा आज, आज तक आप लोगों ने क्लास नहीं देखा होगा, न किया होगा, ठीक है, एकदम बेहतरीन क्लास होने वाले हैं। तो इस बार सिलेक्शन होने के लिए एकदम तैयार हो जाइए, ठीक ना। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों के साथ शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।
हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है ad Jharkhand classes में। और आज का जो क्लास है बहुत ही बेहतरीन क्लास है। आप लोग सभी बोल रहे थे कि सर कवियों का MCQ कराइए, MCQ कराइए, सर दो कवियों का बचा हुआ है। तो जो क्लास छूट गया था ना, उस क्लास को मैं कवर कर रहा हूँ। ऐसे जो है आपका संपूर्ण यानी न्यू नागपुरी सिलेबस के अनुसार, नए सिलेबस के अनुसार सारे यहाँ क्लास पढ़ा दिए गए हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया। टोटल क्लास फ्री है, लेकिन अगर टेस्ट लगाना चाहते हैं, नागपुरी का टेस्ट सीरीज 20 से 25 यानी कि 25 टेस्ट सीरीज आने वाले हैं। और अगर वो टेस्ट सीरीज देना है तो डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक दिया हुआ है, ad classes, ठीक है, ad classes play store पर सर्च करें, आपको ये ऐप प्राप्त होंगे। आपका 20 से 25 सेट आपको मिलेंगे वहाँ। और अभी जो है सेट का प्राइस रखा नहीं गया है, आपको डायरेक्ट ऐप पर ही बताया जाएगा या फिर बोला जाएगा, लेकिन बहुत ही कम फी होंगे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ जो है आप एकदम टेस्ट लगा सकते हैं। कोर्स जो है अभी जो नागपुरी का कोर्स है 399 में अवेलेबल हो रहा है, सो जल्द से जल्द खरीद लें क्योंकि ये ऑफर प्राइस है, ठीक है। 399 अगर झारखंड का खरीदते हैं तो ये लगेगा 299, है ना। झारखंड का 380 पेज का है। और बुलेट देखिए, बुलेट जो बुलेट ट्रेन का जो स्पीड में, यानी झारखंड जी के bullet train speed Jharkhand जी के अगर खरीदना चाहते हैं तो उसका 199 लगेगा। उसका क्या फ़ायदा है, वो जो है आपका रिवीजन यानी बुलेट ट्रेन जितना स्पीड चलता है वैसा रिवीजन आप कर सकेंगे, ठीक है। उसमें बहुत सारा बताया गया है, इसका एक क्लास हम देंगे, उसके बाद ये आप परचेज कीजिएगा। लेकिन अभी जो है आपका 380 पेज वाला ये झारखंड का नोट्स खरीद सकते हैं, ठीक है। ये ऐप पर भी अवेलेबल है। यहाँ जो है ऑफर प्राइस झारखंड प्लस नागपुरी का 499 में दोनों अवेलेबल हो रहे हैं। कितने? 499 में, ठीक है। ऑफर प्राइस जो था 299 में नागपुरी था, वो ख़त्म हो चुका है। वो अब कॉल नहीं करेंगे कि सर 299 में मिलेगा। सो 499 है अभी ऑफर प्राइस। सो दोस्तों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं test series about the doctor Girdhari Ram Gonjhu. और इनका जो नाम है यानी कि उपनाम है, क्या है उपनाम, क्या है? गिरिराज। क्या है? गिरिराज, ठीक है। चलिए <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। टेस्ट सीरीज देते हैं। टेस्ट कैसा टेस्ट है भाई, है ना। ये न्यू नागपुरी नए सिलेबस के आधार पर ये MCQ test series आप लोग के लिए लाया गया है। और AD Jharkhand classes मेरे सारे स्टूडेंट के लिए, जो गरीब है अमीर है सारे, मैं 800, 900, 1000 फी नहीं रखा हूँ। सिर्फ कितना 499 में आपका जो है टोटल मिल रहा है, झारखंड प्लस नागपुरी दोनों, ठीक ना। <clears throat> तो पहला प्रश्न क्या है, डॉक्टर गिरधारी राम गोंझू का जन्म कब होलक, ठीक है, यानी कि डॉक्टर गिरधारी राम गोंझू का जन्म कब हुआ था, है ना। तो इनका जन्म कब हुआ था, पंद्रह दिसंबर, 15 दिसंबर 1949 को। कब हुआ था, 15 दिसंबर 1949 को, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही आंसर। दोस्तों आपको सक्सेस होने के लिए पहले आपको मेहनत करने होंगे, मेहनत का रणनीति क्या होना चाहिए ये चीज़ आपको जानने होंगे, ठीक है। और यहाँ तो आपका संपूर्ण क्लास करा ही दिया गया है, संपूर्ण टोटल क्लास अभी तक किसी ने नहीं कराया, लेकिन AD Jharkhand classes पे total class free of cost ये दे दिया गया है, ठीक है। सो दोस्तों आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, बात करें, पीडीएफ के लिए कांटेक्ट करें। अभी जो ऑफर प्राइस चल रहे हैं 499 में झारखंड प्लस नागपुरी दोनों चल रहे हैं। 399 में अभी नागपुरी का कोर्स फुल कोर्स अवेलेबल है, टोटल का MCQ मिलेगा, ठीक है। जो दूसरा नंबर प्रश्न है, डॉक्टर गिरधारी राम गोंझू का जन्म कौन से जिला में हो रहे है, मतलब कौन से जिला में हुआ था, तो बेलवा दाग खुट्टी में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> गिरधारी राम गोंझू के पिताजी का क्या नाम था, ठीक है ना, पिताजी का क्या नाम था, इंद्रनाथ गोंझू। वहीं अगर आपसे पूछे कि गिरधारी राम गोंझू यानी कि गिरिराज का निधन कब हुआ था, तो 15 अप्रैल, कब हुआ था, 15 अप्रैल 2021 को। कब हुआ था, 15 अप्रैल 2021 को। कितने वर्ष की आयु में, 81 वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ था, ठीक है, <clears throat> गिरधारी राम गोंझू का, ठीक है। और इनके पिताजी का क्या नाम है, तो इंद्रनाथ गोंझू, ठीक है। तो गिरधारी राम गोंझू का निधन कब हुआ था, 15 अप्रैल 2021 को। और कितने वर्ष की आयु में, तो इक्की-, 81 वर्ष की आयु में। और कहाँ हुआ था, तो रांची रिम्स में हुआ था। रांची जो रिम्स है वहीं हुआ था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट प्रश्न क्या कहता है भाई आपका, नेक्स्ट प्रश्न है फोर्थ नंबर जो प्रश्न है क्या है, <clears throat> फोर्थ नंबर प्रश्न क्या बोलता है, नागपुरी कवि गिरधारी राम गोंझू के माता कर का नाम रहे? माता कर क्या नाम था? अरे ऑप्शन देख लीजिए जी, ऑप्शन नहीं देखना आप लोग को। देखिए तो यहाँ जो है माता का क्या नाम था, माता का क्या नाम है? तो Lal Mani Devi, option number A हो जाएगा आपका सही, लाल मणि देवी। ठीक है, क्या नाम है? लाल मणि देवी। दो गिरधारी राम गोंझू, ये गिरिराज जो है गिरधारी राम गोंझू के उपनाम है। गिरिराज क्या है? उपनाम है, याद रहे, क्या है? उपनाम है। नेक्स्ट <clears throat> 5 नंबर प्रश्न चल रहे हैं, गिरिराज गोंझू के पत्नी कर क्या नाम था? यानी कि पत्नी का क्या नाम था? गिरधारी, यानी गिर, गिरिराज ये शॉर्ट उपनाम है, क्योंकि बार बार लॉन्ग नेम लिखने में दिक्कत हो रहा था टाइप करने में, सो गिरिराज आपको लिख दिया गया है। ठीक है, तो इससे आप समझेंगे गिरधारी राम गोंझू को गिरिराज भी कहते हैं, ये चीज़ आप नोट डाउन कर लेंगे। तो इनकी पत्नी का क्या नाम था? सरस्वती देवी। नाम क्या था पत्नी का? सरस्वती देवी। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। <clears throat> इनके कितने बेटियां और बेटे थे? ठीक है, तो ये जो गिरधारी राम गोंझू सरस्वती देवी की जो दो बेटियां, दो बेटा, ठीक है, दो बेटा एक बेटी, ठीक है, एक बेटी। नेक्स्ट, गिरधारी राम गोंझू गिरिराज का निधन कब हुआ था? तो आप लोग को मैंने बताया था अभी तुरंत, तो 15 अप्रैल 2021 को। कितने वर्ष की आयु में? 81 वर्ष की आयु में। कितने वर्ष की आयु में? 81 वर्ष की आयु में। और ये जो है <clears throat> गिरधारी राम गोंझू निधन के बारे में बात कर रहे हैं तो परमवीर, ठीक है, परमवीर अल्बर्ट एक्का, ठीक है, Paramvir Albert Ekka memorial college Chainpur Ranchi पहले था, ठीक है, जो अब गुमला में है। ठीक है, तो यहाँ हिंदी विभाग के अध्यक्ष पद पर कब से कब तक रहे थे परमवीर अल्बर्ट एक्का? तो ये 1975 से 1978 तक, 1975 से 1978 तक। अल्बर्ट एक्का अठहत्तर से पच-, पचहत्तर, ठीक है, अठहत्तर, पचहत्तर से अठहत्तर, अल्बर्ट एक्का पचहत्तर से अठहत्तर, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट <clears throat> 7 नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई? एकदम आज तबीयत खराब हो गया जिसके कारण आप लोग देख रहे होंगे कि एक दो दिन से क्लास नहीं आ रहे हैं, ठीक है, <clears throat> लेकिन तबीयत खराब में ही ये कंटिन्यूअस रह सके क्लास, जिसके कारण ये क्लास मुझे आज दे रहे हैं आप लोग के लिए, ठीक है, लेना पड़ रहा है, क्योंकि मेरे स्टूडेंट को ये फील ना हो कि सारे मेरे स्टूडेंट सर पढ़ा रहे थे फ्री ऑफ कॉस्ट, वो क्लास नहीं दे रहे हैं, ठीक है। तबीयत ख़राब है तब पर भी आप लोग के लिए मैं ला रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ जो 7 नंबर प्रश्न है, नागपुरी कवि गिरिराज का निधन कौन से जिला में होल हलक? तो कौन से जिला में हुआ था? ये ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, रांची रिम्स में इनका <coughs> रांची रिम्स में क्या हुआ था? इनका निधन हुआ था। गिरधारी राम गोंझू का निधन कितने वर्ष की आयु में हुआ था? तो 82, 86, 87, 81, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, 81 वर्ष की आयु में हुआ था। ठीक है, और कहाँ हुआ था? तो रांची रिम्स में। ठीक है, कहाँ हुआ था? रांची रिम्स में। कब हुआ था? 15 अप्रैल 2021 को। ठीक है, 15 अप्रैल 2021 को। इनका जन्म कब हुआ था? 15 दिसंबर, 15 दिसंबर 1949। जन्म कब हुआ था? 15 दिसंबर 1949। जन्म 15 दिसंबर 1949 और मृत्यु हुआ था यानी कि 21 में, यानी कि दोनों 15-15 है यार। ठीक है, डिस्टर्ब नहीं होंगे। 15 दिसंबर में है 1949 जन्म हुआ था, 15 अप्रैल 2021 को इनका निधन हुआ था। ठीक है, <clears throat> next 9 number प्रश्न, गिरधारी राम गोंझू के माता-पिता क्या करते थे? तो यह एक किसान थे। क्या थे? एक किसान थे। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाए। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। डॉक्टर गिरधारी राम गोंझू का उपनाम क्या है? तो उपनाम जो है आपको पहले ही मैंने बताया, गिरिराज। नेक्स्ट, <coughs> ये देखिए टाइपिंग करने वाले क्या करते हैं भाई। 11 नंबर प्रश्न पूरा टोटल लिख दिए है। गिरिराज का पालन पोषण कौन करलक? ठीक है, तो उसके बड़े मम्मी और पापा किए थे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा सबसे सही। ठीक है, झारखंड के प्रख्यात शिक्षाविद, देखिए क्वेश्चंस क्या कर रहा है ये आपको यहाँ ध्यान देने हैं। साहित्यकार, साहित्यकर्मी निम्न में से कौन नागपुरी कवि हैं? ठीक है, प्रख्यात शिक्षाविद, साहित्य और साहित्यकर्मी कौन नागपुरी कवि हैं? तो ये है ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका ए, यानी कि गिरधारी राम गोंझू। ठीक है, नेक्स्ट चलिए अगले प्रश्न की ओर। गिरधारी राम गोंझू के कितने बेटे थे? मैंने आपसे बताया था, तो 2 बेटा और कितनी बेटियां? एक बेटी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। गिरधारी राम गोंझू की कितनी बेटियां थीं? तो एक ही बेटी थी भाई। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट, सारे टेस्ट, अभी जो टेस्ट आने वाले हैं ऐप पर 20 से 25, ठीक है, तो जो है ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप जल्द से जल्द ऐप डाउनलोड कर लें। ये 3 से 4 दिन ही, यानी कि अगले सप्ताह ख़त्म होते ही आपका सैटरडे संडे ख़त्म होते ही आपका सारे टेस्ट आ जाएंगे आपके सामने, आप टेस्ट लगा सकते हैं। ठीक है, बहुत ही बेहतरीन टेस्ट आने वाले हैं। 20 से 25 सेट रहेंगे नागपुरी का,
ठीक है, और झारखंड का 50 सेट से ऊपर रहेंगे। और दोनों का जो है JSSC CGL 2023 को लेकर होगा नए सिलेबस के आधार पर, ठीक है। Girdhari Ram Gonjhu Albert Ekka memorial college Chainpur Ranchi, जो अब गुमला में है, कॉलेज में हिंदी विभाग के अध्यक्ष पर कब से कब तक रहे थे गिरधारी राम गोंझू? तो मैंने आपको बताया था 75 से 78 तक, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। <clears throat> नेक्स्ट, नागपुरी कवि गिरधारी राम गोंझू हिंदी और नागपुरी के व्याख्याता के पद पर रांची कॉलेज, है ना, रांची के कौन से कॉलेज में रहे थे? गोस्सनर या फिर रांची कॉलेज, ठीक है, व्याख्याता के पद पर, ठीक है ना। यहाँ देखिए, यहाँ क्या कर रहा है कि व्याख्याता के पद पर, तो यहाँ गोस्सनर कॉलेज रांची में ये रहे थे, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। गोस्सनर कॉलेज रांची में गिरधारी राम गोंझू नागपुरी और हिंदी के रीडर अध्यक्ष पर कब से कब तक रहे थे? तो रीडर के अध्यक्ष, ठीक है, रीडर और अध्यक्ष कब से कब तक रहे थे? तो 78 से 82 तक। 75 से 78 तक वो क्या रहे थे? ठीक है, अल्बर्ट एक्का मेमोरियल कॉलेज में वो अध्यक्षता की पद निभा किए थे। फिर वहाँ से आए रांची में गोस्सनर पद पर 78 से 82 तक रहे और रांची कॉलेज में, ठीक है, 82 से 98 तक वो जनजातीय क्षेत्रीय भाषा के वो अध्यक्ष रहे थे। नेक्स्ट, नागपुरी कवि गिरधारी राम गोंझू, देखिए आ गया गिरिराज, डायरेक्ट गिरिराज लिख दिया गया है। जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग के पद पर रांची कॉलेज में कब से कब तक रहे? देखिए आज जोर से बोल भी नहीं सकते क्योंकि तबीयत तो खराब है भाई। तो ये जो हुए थे कब से कब तक? 82 से 98 तक, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं। <clears throat> गिरधारी राम गोंझू को मंजू नहीं होगा, गोंझू होगा, ठीक है। गिरधारी राम गोंझू को पद्मश्री अवार्ड कब दिया गया? तो 2021 में या फिर 22 में या 23 में, 20 में कब दिया गया था? तो इसे जो है पद्मश्री का अवार्ड 2022 में दिया गया, ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा, ठीक है। 20 नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई? निम्न में से कौन नागपुरी कवि को 16 अक्टूबर 2003 को झारखंड रत्न का पुरस्कार मिला? देखिए क्या प्रश्न पूछ रहा है, 16 अक्टूबर 2003 को झारखंड रत्न का पुरस्कार कब मिला? 16 अक्टूबर 2000 कितना तीन को झारखंड रत्न का पुरस्कार किसे मिला? तो ये जो मिला है मेरे श्रीमान महानुभाव नागपुरी कवि के विख्यात कवि जो हैं गिरधारी राम गोंझू, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इनको झारखंड रत्न पुरस्कार जो है 16 अक्टूबर 2003 को मिला है। 21 नंबर प्रश्न क्या कह रहा है? गिरिराज को 2003 में लोक सेवा समिति रांची द्वारा कौन सा पुरस्कार देवल गेल रहे? तो देखिए यहाँ जो है लोक सेवा समिति द्वारा 2003 में कौन सा इनको पुरस्कार मिला है? लोक सेवा समिति, याद रहे, लोक सेवा समिति द्वारा इन्हें कौन सा पुरस्कार दिया गया है? तो ऑप्शन नंबर बी झारखंड रत्न का पुरस्कार जो है
ये इनको 2003 में यानी कि 16 अक्टूबर 2003 को ये पुरस्कार इनको मिला है। ठीक है, तो ये, ये झारखंड रत्न का पुरस्कार इनको दिया गया है, तो किसके द्वारा दिया गया है? तो लोक सेवा समिति के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट आपका है 22 नंबर प्रश्न है, गिरिराज को नागपुरी कला संगम रांची द्वारा, गिरिराज को नागपुरी कला संगम, ठीक है, नागपुरी कला संगम रांची द्वारा निम्न में से कौन सा पुरस्कार मिला है? देखिए इनको बहुत सारे पुरस्कार मिले हैं तो कंफ्यूज ना होंगे। तो देखिए ये जो है घासी राम सम्मान पुरस्कार इनको नागपुरी कला संगम के द्वारा मिला गया है। ठीक है, या तो घास काटने में भी एक कला होना चाहिए, घास काटना भी एक कला है। अगर आपको उस, उस कला को नहीं दिखाइएगा तो घास काटने में अपना हाथ भी काट देते हैं। ठीक है, तो ये देखिए घास काटना भी एक कला है, ये आप ट्रिक से याद रख सकते हैं कि नागपुरी कला संगम के द्वारा घासी राम सम्मान पुरस्कार गिरधारी राम गोंझू को मिला है। ठीक है, देखिए नागपुरी कवि गिरिराज को घासी राम सम्मान पुरस्कार कब मिला है? तो घासी राम सम्मान पुरस्कार 25 जनवरी 2004 को इन्हें यह पुरस्कार दिया गया है, 2004 को, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। ठीक है, <clears throat> 24 नंबर प्रश्न, नागपुरी सांस्कृतिक सेवा संघ रांची द्वारा नागपुरी कवि गिरिराज को कौन सा सम्मान मिला है? कौन सा सम्मान मिला है? ठीक है, तो ये नागपुरी संस्कृति सेवा संघ द्वारा नागपुरी कवि गिरिराज को कौन सा सम्मान मिला है? तो देखिए यहाँ सेवा संघ द्वारा भाई, अब इनको है कि सेवा संघ द्वारा कौन सा, तो साहित्य कर्मी का, ठीक है, साहित्यकर्मी का सेवा संघ द्वारा इन्हें पुरस्कार दिया गया है। ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। थोड़ा क्वेश्चंस बहुत डिटेल्स में बनाया गया है, बहुत सारा प्रश्न है, ठीक है, तो इसके लिए परेशान ना होंगे। 25 नंबर प्रश्न है, नागपुरी कवि, कवि नहीं कवि गिरी गिरधारी राम गोंझू को साहित्यकर्मी का सम्मान कौन से सन यानी कि ईस्वी में मिला? ठीक है, कौन से ईस्वी में मिला साहित्यकर्मी का पुरस्कार इन्हें? तो 1990 में मिला था। कितना? 1990 में मिला था, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट चौबीस छब्बीस नंबर प्रश्न, साई शोध संस्थान द्वारा नागपुरी कवि गिरिराज को शिक्षा शोध कार्य में कौन सा सम्मान मिला? शिक्षा शोध, ठीक है, शिक्षा शोध कार्य में कौन सा सम्मान मिला? तो ये देखिए विशिष्ट सेवा सम्मान पुरस्कार इन्हें दिया गया, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है 27 नंबर प्रश्न, नागपुरी कवि गिरिराज को विशेष सेवा सम्मान पुरस्कार कब दिया गया? विशेष सेवा सम्मान पुरस्कार नागपुरी कवि को कब दिया गया? तो देखिए विशेष सेवा सम्मान पुरस्कार इन्हें कब दिया गया? ठीक है, विशेष सेवा सम्मान पुरस्कार इन्हें कब दिया गया भाई, जल्दी बताएं। <clears throat> आप लोग को
ये तो डिटेल्स पढ़ा दिया गया है, है ना। तो ये चीज़ आप बोल सकते हैं, विशेष या फिर विशिष्ट, दोनों सेम ही है। तो 5 सितंबर 2001 को ये पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट, अखिल भारतीय भाषा साहित्य सम्मेलन में बेंगलोर में नागपुरी कवि गिरधारी राम गोंझू, ये गुरु नहीं होगा गोंझू होगा, गोंझू को का कर उपाधि मिला? तो साहित्य श्री का उपाधि मिला था। क्या चीज का? साहित्य श्री का। बेंगलोर से क्या चीज का उपाधि इनको मिला? साहित्य श्री का। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नागपुरी कवि गिरधारी राम गोंझू को साहित्य श्री का पुरस्कार कब दिया गया? तो साहित्य श्री का पुरस्कार 16 जून, ठीक है, साहित्य श्री 16, साहित्य श्री 16 जून 2005, 16 जून 2005 को इन्हें पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। कब दिया गया है? 16 जून 2005 को, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। 30 नंबर प्रश्न क्या कहता है? निम्न में से कौन नागपुरी कवि, ठीक है, खूंटी रांची उच्च न्यायालय में वकालत किया है? गिरधारी राम गोंझू। निम्न में से कौन नागपुरी कवि एनसीडी क्लर्क भी रहे हैं? मतलब कि वकालत भी और एनसीडी, ऐसे कौन से कवि हैं जो दोनों किए हैं? तो ये जो हैं मेरे गिरिराज जी हैं, यानी कि गिरधारी राम गोंझू हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> चलिए राइट, 32 नंबर प्रश्न है। 32 नंबर प्रश्न, नागपुरी कवि गिरधारी राम गोंझू कर लिखल रचना निम्न में से कौन कौन है? तो ये देखिए भाई, सांस्कृतिक, झारखंड की सांस्कृतिक विरासत, ठीक है, ये भी है। नागपुरी प्रचारणा कवि, प्राचीन कवि, झारखंड के लोकगीत, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका डी सही हो जाएगा, ठीक है। 33 नंबर प्रश्न है, निम्न में से लिखल रचना गिरिराज कर कौन कौन आए? तो ऑप्शन नंबर ए सदानी नागपुरी व्याकरण, नागपुरी शब्दकोश, मातृभाषा, ऐसे ये वाला मातृ नहीं होगा, ये मातृ होगा, ठीक है, आप सुधार लीजिएगा। तो मातृभाषा की भूमिका सभी, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा सभी हो जाएगा, ठीक है। सारे रचना को पढ़ा दिया गया है डिटेल्स में, ये क्वेश्चंस के रूप में तैयार कराया गया है, तो आप ध्यान देंगे और अच्छे से प्रश्न करेंगे, ठीक है। गिरिराज कर द्वारा लिखा गया निम्न में से कौन कौन सी रचना है निम्न में से भाई? झारखंड के बड़े यंत्र, ठीक है। दूसरा नंबर प्रश्न, खुखड़ा रुगड़ी, ऋतु के रंग मांदर के संग, और ये जो है सभी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सभी, यानी कि सभी जो है सारे रचना किनके द्वारा लिखा गया है? गिरिराज के द्वारा। 35 नंबर प्रश्न क्या कहता है? नागपुरी कवि गिरिराज के द्वारा लिखा गया निम्न में से वह कौन कौन से हैं? तो अखरा निंदाए गिलक, महाराजा मदरा मुंडा, झारखंड का अमर पुत्र मरांग गोमके, जयपाल सिंह। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा
डी हो जाएगा, यानी सभी हो जाएगा। पीटर शांति नौरंगी व्यक्तित्व और कृतित्व पर शोध किसने किया? तो मेरे नागपुरी कवि गिरधारी राम गोंझू ने किया था। चलिए, कोयरी भर पजरा केकर द्वारा लिखल गेल है के नागपुरी पद संग्रह है। ठीक है, कोयरी भर पजरा केकर द्वारा लिखल नागपुरी पद संग्रह है। तो सबसे पहले एक क्वेश्चन यहाँ से आती है कि कोयरी भर पजरा, कोरी भैर पजरा क्या चीज़ है? ये नागपुरी पद संग्रह है। क्या चीज़ है? नागपुरी पद संग्रह है। ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो गिरधारी राम गोंझू के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। चलिए नेक्स्ट, <clears throat> पजरा जो है, पजरा का प्रकाशन कहाँ से हुआ था? तो नागपुरी प्रचारणी सभा के द्वारा हुआ था। ठीक है, पजरा कर संपादन, संपादन कौन है, संपादक कौन है? तो पजरा का जो संपादन किए थे वह कौन है? तो ऑप्शन नंबर सी है। ठीक है, ये गिरधारी। तरेगन का के, तरेगन क्या है? देखिए तरेगन क्या है, तो तरेगन क्या है? ऑप्शन नंबर बी आपका जो है गद्य संग्रह है। ठीक है, प्रतिनिधि नागपुरी कहानी संग्रह निम्न में से कौन है? प्रतिनिधि कहानी संग्रह निम्न में से कौन है? तो चलिए देखते हैं हम लोग। खुखड़ी रुगड़ा। अगर आपसे प्रश्न पूछ दे कि प्रतिनिधि कहानी संग्रह कौन सा है, तो खुखड़ी रुगड़ा ये प्रतिनिधि कहानी संग्रह है। फिन भेंट और दोसर न गीत ई काव्य कर नागपुरी अनुवाद कौन नागपुरी कवि के द्वारा करल गेल है के? तो गिरिराज के द्वारा करल गेल है के। ठीक है, लिखे कौन है? लिखे कौन है? कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कीजिएगा कि इसको लिखे कौन है, आपको डिटेल्स में बताया गया है। जागी जवानी चमकी बिजली केकर द्वारा रचल गेल है के? तो केकर द्वारा रचल गेल है के? तो ऑप्शन नंबर बी है, इसका सही आंसर हो जाएगा गिरधारी राम गोंझू के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आपका है जागी जवानी चमकी बिजली में केकर गीत कर संकलन है? तो ये जो है ऑप्शन नंबर ए है, क्या चीज़ है? लाल रन विजयनाथ शाहदेव। तो इसका हो जाएगा सही आंसर, इन्हीं का जो है लाल रन विजयनाथ शाहदेव का गीत संकलन है। <clears throat> गिरधारी राम गोंझू का स्वलिखित
नागपुरी नाटक तथा एक एकांकी, ठीक है, एकांकी
संग्रह निम्न में से कौन है? तो अखरा निंदाए गेलक, ये जो है इनका ये है। ठीक है, नागपुरी पत्रिका का सह संपादक कौन है? नागपुरी पत्रिका का सह संपादक कौन है? तो ये जो है गिरिराज, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि गिरधारी राम गोंझू। नेक्स्ट सैंतालीस नंबर प्रश्न है, और ये प्रश्न MCQ टेस्ट सीरीज आपको कैसा लगा? ठीक है, एक वासंती यानी कुमारी वासंती का बचा हुआ है, वो भी आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। नागपुरी कला संगम रांची का स्मारिकाओं का सह संपादक, ठीक है, सह संपादक नागपुरी कवि गिरधारी राम गोंझू कब से कब तक रहे थे? तो देखिए इसका जो सही आंसर हो, हो जाएगा आपका क्या होगा, ठीक है, सह संपादक कौन रहे थे? तो देखिए यहाँ जो है आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। कैसे आवी बसंत नागपुरी कविता कवि जो है कविता ये कौन से कवि का है, ठीक है, ये कैसे आवी बसंत जो कविता है कौन से नागपुरी कवि के द्वारा? तो ऑप्शन नंबर डी गिरिराज के द्वारा। रांची एक्सप्रेस न्यू मैसेज डहर निम्न में से कौन नागपुरी कवि के द्वारा लिखल गया है? तो ये जो है गिरिराज के द्वारा लिखा गया है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नागपुरी कवि गिरधारी राम गोंझू कर लिखल रचना निम्न में से कौन कौन सा है? तो ए शंखनाद, ठीक है, बी छोटा नागपुर, सी आज सभी, तो ऑप्शन नंबर डी सभी। इनके बहुत सारे रचना है, तो सारे रचना को डिटेल्स में MCQ के फॉर्म में बनाया गया है। नागपुरी कवि गिरधारी राम गोंझू कर लिखल रचना कौन कौन है? तो देखिए झारखंड टाइम्स और पत्रिका मन में आदिवासी, नागपुरी कला, नागपुरी पझरा नागपुरी, ठीक है, नागपुरी पझरा, नागपुरी कला संगम रांची, ये नागपुरी सी ऑप्शन में होगा, ऑप्शन नंबर डी सभी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बावन नंबर प्रश्न है, अगर कहीं अगर टाइपिंग में मिस्टेक हो गया हो तो डिटेल्स आप लिए ही हैं, डिटेल्स का क्लास किए ही हैं, ऐसे कहीं भी मिस्टेक नहीं है, ठीक है। अब गोंजू की जगह गोंजू लिखा गया तो इतना आप समझ नहीं सकते हैं क्या? समझ सकते हैं, तो इसका कोई दिक्कत नहीं है। नागपुरी कवि गिरधारी राम गोंजू कर लिखल रचना निम्न में से कौन कौन है? तो ऑप्शन नंबर डी सभी है, यानी कि रांची कर स्मारिका संवाद तितकी सभी, ठीक है। नेक्स्ट <clears throat> ये आपका जो है लास्ट MCQs है और ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करेंगे, क्योंकि इतना प्रश्न इतना देर का जो है क्वेश्चंस बनाने में बहुत मेहनत लगते हैं दोस्तों, बहुत मेहनत लगते हैं, ठीक है। यहाँ जो है नागपुरी कवि गिरधारी राम गोंझू कर लिखल रचना निम्न में से कौन कौन है? तो आपका जो हो जाएगा यानी सभी कृत संकल्प जोहार गोतिया कचनार सौभे, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए शंखनाद अलग है यहाँ, कचनार अलग है। शंखनाद और कचनार ये जो है कुमारी वासंती लिखे हैं, इसमें कंफ्यूज ना होंगे। शंखनाद यहाँ अलग है, कचनार अलग है, बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो गए थे, नहीं सब अलग अलग हैं वहाँ साथ में, ठीक है दोस्तों। तो ये आपको जो है यहाँ आपका टोटल क्लास हुआ गिरधारी राम गोंझू का टेस्ट सीरीज खत्म हुआ। और ये टेस्ट आपको कैसा लगा? और नागपुरी का 20 से 25 टेस्ट सीरीज जल्दी स्टार्ट होने वाले हैं, 25 टेस्ट से होंगे 20 से 25 टेस्ट। ज़रूर से ज़रूर ऐप ज्वाइन करें, ज़रूर से ज़रूर जितना से जल्द जल्दी हो सके। ऐप जो है अभी आपको कुछ दिखेगा नहीं, लेकिन 3-4 दिन के बाद आपको सारे चीज़ दिखने लगेंगे। अभी सिर्फ आपको फुल कोर्सेज दिखेंगे, जो स्टूडेंट कोर्स नहीं करते हैं वो कोर्स खरीद लेंगे, ठीक है, झारखंड का, नागपुरी का। और टेस्ट सीरीज जो है आगे से स्टार्ट होगा दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों जल्द से जल्द आप ऐप की ओर चले, प्ले स्टोर में जाकर सर्च करें ad classes, थोड़ा सा थर्ड थर्ड लाइन में आ सकता है या थोड़ा सा नीचे, क्योंकि अभी न्यू है, 15 जुलाई को ये लॉन्च हुआ है। तो दोस्तों अभी थोड़ा सा अगर आप लोग सपोर्ट करते हैं तो ये जो है ऐप बहुत से बहुत जल्दी ग्रो कर सकता है, चैनल जल्दी ग्रो, ग्रो कर सकता है। तो दोस्तों मैं आप लोग को फुल सपोर्ट किया ये नागपुरी में, ठीक है। तो चलिए अभी हम लोग झारखंड का पूरा क्लास करेंगे, ठीक है। अब झारखंड का क्लास स्टार्ट होने चाहिए ये नहीं, आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। और ये बुलेट ट्रेन जैसा रिवीजन करना है कि नहीं, बुलेट ट्रेन स्पीड जैसा रिवीजन का वो जीके आना चाहिए या नहीं, आपको उसके लिए भी कमेंट करना है कि बुलेट ट्रेन स्पीड में जो जीके रिवीजन होगा। देखिए झारखंड में अभी तक आप लोग बहुत झारखंड जीके पढ़ लिए हैं, बहुत सारे चैनल आपको पढ़ाए होंगे, लेकिन मैं दावा के साथ कहता हूँ कि ऐसा किसी ने नहीं पढ़ाया होगा। जो बुलेट ट्रेन रिवीजन आ रहा है, जो स्टूडेंट पढ़ लिए हैं झारखंड उनके लिए भी, और जो नहीं पढ़े हैं उनके लिए भी, ये जो रिवीजन टेस्ट आ रहे हैं ना, वो ऐसा झारखंड पर इतिहास में ये यूट्यूब पर पहली बार आ रहा है, ठीक है। तो मैं दावे के साथ कहता हूं, अगर आप AD Jharkhand classes के साथ जुड़े हुए हैं तो जो फ्री ऑफ कॉस्ट नागपुरी का क्लास, झारखंड का क्लास कराए जा रहे हैं, वो आपको पेड कोर्सेज में भी नहीं मिलेंगे, मैं लिख कर देता हूं, ठीक है दोस्तों। तो ये सफलता का राज है, जल्द से जल्द AD Jharkhand classes को ज्वाइन करें। धन्यवाद वॉचिंग फॉर this video. जय हिंद, जय भारत। नागपुरी सिलेबस 2023 के अनुसार जो JSSC CGL नगर पालिका में पढ़ने हैं, और आज जो है डेट भी बढ़ चुका है, ठीक है। ये ऑनलाइन करने का, फ़ोटो अपलोड का, सारे का डेट बढ़ा है ना। तो चलिए वो हम लोग सबसे लास्ट में उसका डिटेल्स जानेंगे, कैसे क्या हुआ है, न्यू इन्फॉर्मेशन। मैं यानी हम लोग अभी चलिए test series about doctor Kumari Vasanti के बारे में। तो दोस्तों यहाँ जो है आपका अभी इसका MCQ कराया जाएगा। और दूसरी बात कि आपका जो है ऐप, ठीक है, ये जो है टोटल जो है फुल कोर्स का नागपुरी जो है 399 में, और झारखंड का जो है, झारखंड का अभी ऑफर है ओनली 199 में 380 पेज का हैंड रिटन नोट्स मिल रहे हैं, 199, ठीक है, 199 अलग से, और ये जो है 399 नागपुरी संपूर्ण कोर्स। जल्द ही टेस्ट आने वाले हैं, जरूर से जरूर ऐप डाउनलोड करें। ऐप देखिए, अगर आप प्ले स्टोर में जाते हैं एडी झार एडी AD classes, ठीक है, AD classes आप सर्च करेंगे तो इस प्रकार से लोगो आएगा प्ले स्टोर में। आप जल्द से जल्द डाउनलोड कर लें, क्योंकि आपका जो है प्ले स्टोर पर नागपुरी का 20 से 25 सेट आएंगे, प्रैक्टिस सेट यानी कि टेस्ट सीरीज जो है आपका 20 से 25 आएगा और बहुत ही कम फीस में वो टेस्ट आने वाले हैं। तो दोस्तों जितने भी सारे स्टूडेंट ये देख रहे हैं, जितने सारे स्टूडेंट देख रहे हैं, तो वो जल्द से जल्द ऐप डाउनलोड कर लें, ताकि देखिए आप जितना जल्दी ऐप डाउनलोड जितना ज़्यादा लोग करिएगा, ठीक है। मेरा एम है कि 1000 यानी कि अभी जो है ओनली 150, 15 जुलाई की ये लॉन्च हुआ है, 150 लोग इसको डाउनलोड किए हैं, 1000 पूरने पर ही ये जो कोर्स स्टार्ट होगा, ठीक है। उसके पहले आपको एक डेमो टेस्ट जरूर मिलेंगे, है ना, जो सारे फ्री होंगे। और
टेस्ट का अभी जो प्राइस है, बस ये समझिए कि बहुत कम फी होगा, है ना। झारखंड के भी टेस्ट आने वाले हैं और एक स्पीड, ठीक है, बुलेट ट्रेन स्पीड Jharkhand जी के आने वाला है, वो भी कोर्स में ही मिलेगा, ऐप पर ही मिलेगा। सो सारे लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए ऐप से जुड़े। तो चलिए हम लोग टेस्ट की ओर चलते हैं। टेस्ट देखने के लिए ये चीज़ आपको देखने पड़ रहे हैं, ये ज़रूरी है क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन है अबाउट the, है ना। फर्स्ट क्वेश्चन है, नागपुरी कवि डॉक्टर कुमारी वासंती, है ना, का जो है जन्म कब हुआ? नागपुरी कवि डॉक्टर कुमारी वसंती का जन्म कब हुआ? ठीक है, तो कब हुआ? तो इनका जो है सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1950 में इनका जन्म हुआ था। ठीक है, ये हम लोग पढ़ रहे हैं कुमारी वासंती के बारे में। दूसरा नंबर प्रश्न है, ऑप्शन आंसर नहीं दिखने चाहिए। डॉक्टर कुमारी वासंती का जन्म झारखंड के कौन से जिला में हुए रहे? तो मतलब कौन से जिला में हुआ था? तो देखिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ये सिमडेगा में हुआ था। ठीक है, कहाँ हुआ था? सिमडेगा में हुआ था। नेक्स्ट 3 नंबर प्रश्न है, <coughs> थोड़ा तबीयत अभी खराब हो चुके हैं, ठीक है, इसीलिए क्लास अपलोड नहीं हो रहे हैं, तब पर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोग डिस्टर्ब ना हो। नागपुरी कवि कुमारी बसंती, ठीक है, का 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 कर डिग्री लेलन, मतलब कहने का मतलब क्या क्या चीज़ का वो डिग्री लिए, तो एमए की पढ़ाई किए, बीएड किए, पीएचडी किए, यानी सभी इसका हो जाएगा answer option number D. Next प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न है 4 नंबर प्रश्न, डॉक्टर कुमारी वासंती का पीएचडी का विषय क्या था? जो पीएचडी का विषय था वह क्या था? तो नागपुरी गीतों का छंद रचना। क्या था? नागपुरी गीतों का छंद रचना। नेक्स्ट अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। नागपुरी गीतों की छंद रचना किशोर विद्या निकेतन वाराणसी द्वारा कब छपा? देखिए, तो आपसे मैं पूछूं कि ये नागपुरी गीतों की छंद रचना कहाँ से छपा? किशोर विद्या निकेतन वाराणसी से। और ये कब छपा था, कब कंप्लीट हुआ? तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा 1993 में, है ना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। डॉक्टर कुमारी वासंती व्याख्याता के पद पर रांची के कौन से कॉलेज में रहे थे? ये जो कुमारी वासंती जी है ना, व्याख्याता के पद पर रांची के कौन से कॉलेज में रहे थे? तो जल्दी बताइए। तो ये जो हो जाएगा option number A, Ranchi college. Next आपका अगला प्रश्न है, और ये टोटल MCQs है, ठीक है, ये मत समझिएगा कि आधा अधूरा है, टोटल MCQ है ना। डॉक्टर कुमारी वासंती जनजातीय क्षेत्रीय, ठीक है, जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग नागपुरी में रांची विश्वविद्यालय रांची में अध्यक्ष पद पर से पद से कब सेवानिवृत्त हुए? कहने का मतलब है ये रांची कॉलेज में जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा में नागपुरी में ये अध्यक्ष पद पर थे कुमारी वासंती। तो ये कब वहाँ से सेवानिवृत्त हुए यानी कि रिटायर हुए? तो 2011 ईस्वी में। कब हुए? 2011 ईस्वी में, है ना। 8 नंबर प्रश्न क्या कहता है, नागपुरी कवि डॉक्टर कुमारी वासंती कर द्वारा निम्न में जो निम्न देवल में से कौन कौन रचना है? तो निम्न में से कौन कौन सा दिया हुआ रचना कुमारी वासंती का है? लोकोक्ति, साहित्य, नागपुरी कर सौरभ, यानी डी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं हम लोग। नागपुरी गीत, कविता, एक अध्ययन आदि निबंध क्रमशः आदिवासी केकर लिखल रचना है। देख लीजिए ये भाई किसका लिखा हुआ रचना है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कुमारी वासंती, है ना। नेक्स्ट, नागपुरी कवि डॉक्टर कुमारी वासंती कर द्वारा निम्न देवल में से कौन कौन रचना है? तो कुमारी वासंती के द्वारा निम्न देवल में से कौन कौन रचना है? तो ये भाई सभी है, शंखनाद और कचनार। देखिए मेरे स्टूडेंट लोग जो है ना कंफ्यूज बहुत होते हैं, है ना। जहाँ तक कि मैं क्लियर कर देता हूँ तब पर भी वो लोग जो है कंफ्यूज ही होते हैं, ठीक है। जैसे कि देखिए ये जो गिरधारी राम गोंजू शंखनाद अलग लिखे हैं, कचनार अलग लिखे हैं, लेकिन यहाँ जो है शंखनाद और कचनार दोनों मिलाकर लिखे हैं, तो ये कुमारी बासंती का है और जो अलग अलग है वो वहाँ है, है ना, याद रहे। दराइर, सगई, ये सब किनका है? ये कुमारी बासंती का है। कुमारी बासंती का जन्म कब हुआ था? ठीक है, आप जल्दी बताएंगे, 1950 में, 1952 में, 1951 में। ऑप्शन नंबर है आपका। 11 नंबर प्रश्न क्या कहता है, नागपुरी कवि डॉक्टर कुमारी वासंती का कर द्वारा निम्न देवल में से कौन कौन रचना है? तो देखिए क्रिसमस का सांझ जो हम लोग को अभी पढ़ना है, ठीक है, बहुत ही अच्छा स्टोरी है, ठीक है। और <clears throat> इसमें नीरल क्या था, कौन मिस्त्री था, मुझे बताएंगे। क्रिसमस का सांझ में नीरल जो था वो क्या था, है ना, ये चीज़ बताएंगे। भरल नदी कर डोंगाइत, नवा सालक नवा गीत, और ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा, यानी कि सभी, ठीक है। और जूली दीदी कौन थी? जूली दीदी कौन कहानी कर पात्र है कई? नेक्स्ट, नागपुरी कवि डॉक्टर कुमारी बसंती कर द्वारा निम्न देवल में से कौन रचना है? तो निम्न देवल में से कौन रचना है भाई, देख लेते हैं। समय कर सोना, समय सोना हके, ये पहले का हम लोग पढ़ना था, ठीक है, पहले के सिलेबस में। बी दूसरा जो है बी है नागपुरिया भाषा साहित्य, तीसरा छोटा नागपुर संदेश, डी सभी। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, रांची कॉलेज पत्रिका कौन नागपुरी कवि कर द्वारा लिखल रचना है? तो ये जो है किनके द्वारा लिखा गया है? तो ये किनके द्वारा लिखा गया है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, तो दोस्तों ये हुआ आपका 13 प्रश्न जो टोटल MCQ है, ये मत समझिएगा आधा अधूरा है। Thanks for watching this video और डाउनलोड ज़रूर करें ऐप, ये आपको ऐप पर सारे चीज़ अभी टेस्ट मिलने वाले हैं, ठीक है। बहुत ही बेस्ट और अच्छा टेस्ट मिलेगा, ठीक है, नागपुरी और झारखंड का दोनों। और एक जो है बुलेट ट्रेन स्पीड रिवीजन जो है झारखंड जी के आने वाला है, सो उसका वेट कीजिए, ऐप पर ही मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें, कमेंट करेंगे तो उत्साह बढ़ता है। धन्यवाद वॉचिंग फॉर दिस वीडियो। जय हिंद, जय भारत।